हे गाइस, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं गिट और GitHub के बारे में। तो आज हम जानेंगे कि गिट होता क्या है, क्यों यूज करते हैं उसे, कैसे यूज कर सकते हैं और आपके लिए इंपॉर्टेंट क्यों है। तो आज बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस तक हम जाने वाले हैं कि गिट क्या होता है और GitHub क्या होता है। दोनों बिल्कुल अलग टूल्स हैं, ठीक है, सेपरेट टूल्स हैं। तो दोनों को यूज कैसे करना चाहिए वो आज जानेंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। Hey guys, my name is Anuj Kumar Sharma and welcome to Apni Kaksha. और आज हम बात करने वाले हैं गिट और GitHub के बारे में। तो दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट टूल्स हैं और आज हम जानेंगे गिट कैसे काम करता है और गिट क्यों है आपके लिए, क्या इंपॉर्टेंस है गिट की और GitHub क्या होता है, ठीक है। तो जानेंगे GitHub के ऊपर कैसे पुश किया जाता है कोड को, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले what is Git, Git क्या होता है? तो गिट यार आपने काफी बार सुना होगा, अगर आपने नहीं भी सुना तो भी टेंशन मत लेना, आज हम बिल्कुल बेसिक से करने वाले हैं। तो गिट आपने अगर सुना होगा तो लोग यूज करते हैं अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर, ठीक है। जो भी आपका कोडिंग का प्रोजेक्ट होता है मेजरली उसके अंदर यूज करते हैं लोग। लेकिन सिर्फ कोडिंग प्रोजेक्ट के लिए नहीं होता आपका, मतलब वर्ड डॉक्यूमेंट्स भी अगर आपको मैनेज करने हैं या फिर आपके फाइनल कट प्रोजेक्ट्स भी होते हैं वो भी आपके गिट से मैनेज हो जाते हैं, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टूल है। और बेसिकली होता क्या है ये, तो Git is a version control system, ठीक है, वर्जन कंट्रोल सिस्टम है for tracking changes in computer files and coordinating works on those file among multiple people. तो इस लाइन का मतलब क्या है? इस लाइन का मतलब यह है कि आपका ये वर्जन कंट्रोल सिस्टम है। वर्जन कंट्रोल सिस्टम का मतलब क्या है, जैसे आपका ऐप्स होते हैं, ऐप्स आप देखोगे, आ, कोई भी प्ले स्टोर पर ऐप आप देखोगे तो उसके कुछ वर्जन होते हैं। आज सपोज करो 2.3.4 है, कल को 2.3.5 हो जाएगा, ठीक है, 2.3.6 हो जाएगा। इस तरीके से वर्जनिंग होती है। अब हर वर्जन में होता है क्या, हर वर्जन में वो ऐप आपका अपडेट होता है, है ना। पहले कुछ फीचर्स नहीं थे, अब वो फीचर्स इसके अंदर आ गए हैं। तो वो मैनेजमेंट कैसे होगी, ये वर्जन मैनेजमेंट कैसे होगी, वो आपकी गिट की हेल्प से बहुत अच्छे तरीके से हो जाती है, बहुत ईजीली हो जाती है। और इससे हम क्यों करते हैं गिट की हेल्प से, क्योंकि इससे रिवर्ट बैक करना बहुत आसान होता है, किसी दूसरे वर्जन पर वापस जाना आसान होता है, ठीक है। सपोज करो आपने कोई वर्जन बनाया, बेटर वर्जन सोच के कि ये बेटर वर्जन है, लेकिन उस वर्जन में कुछ और बग्स आ गए, तो आप क्या चाहोगे कि नहीं वापस पुराने वाले वर्जन पर चले जाओ। तो अगर आपके पास कोई वर्जन कंट्रोल सिस्टम नहीं होता तो ये करना बहुत मुश्किल होता, आपको बार बार अंडू करना पड़ता। तो हम आप जानेंगे गिट क्यों इंपॉर्टेंट है और उसके अंदर हम ये भी देखेंगे कि अंडू करने के काम में आता है बेसिकली गिट, आपका किस तरीके से इसके अंदर चेक पॉइंट्स बनते हैं, बट वो सब देखेंगे, ठीक है। To track changes in computer files, तो आपकी जो कंप्यूटर फाइल्स होती है उनके बीच में, उनके अंदर किस तरीके से चेंजेस हो रहे हैं, क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं, किस लाइन में चेंज आया है, क्या चेंज आया है, क्या लाइन ऐड की गई है, क्या कोई लाइन डिलीट की गई है, and coordinating work on those files among multiple people. तो अगर एक प्रोजेक्ट के ऊपर मल्टीपल लोग काम कर रहे हैं तो वो किस तरीके से मैनेज होगा वो प्रोजेक्ट, मतलब अगर इस फाइल के अंदर किसी और बंदे ने चेंज कर दिया, फिर उसी फाइल में दूसरे बंदे ने भी चेंज कर दिया, तो उसको किस तरीके से आप मैनेज करोगे, वो सारा सारा काम आपका वर्जन कंट्रोल सिस्टम करता है, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट टूल है। और साथ ही साथ आपका GitHub के ऊपर आपको अगर अपना कोड पुश करना है या फिर किसी कोड के साथ आपको खुद काम करना है, कोई ओपन सोर्स प्रोडक्ट प्रोजेक्ट है उसके ऊपर आपको काम करना है, तो वहां पे आपका गिट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वहां आपका यूज में आता है, ठीक है। तो Git is a distributed version control system. तो डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब क्या है कि इसके अंदर कोई फाइल जो होती है या फिर कोई प्रोजेक्ट होता है, उसकी कॉपी सबके पास होती है, ठीक है। जो भी उस प्रोजेक्ट के ऊपर काम करने वाले हैं या फिर जितनी भी मशीन्स हैं जिसके ऊपर वो प्रोजेक्ट होगा उन सबके पास अपनी अपनी कॉपी होगी, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन कंट्रोल सिस्टम होते हैं। कुछ होते हैं सेंट्रल वर्जन कंट्रोल सिस्टम जिनके अंदर जो फाइल्स होती हैं वो एक जगह पे होती हैं, एक मेमोरी के अंदर होती है, और जिसको भी काम करना होता है वो उन उस उस मेमोरी से अपने पास वो फाइल लेके आता है। बट इसमें प्रॉब्लम क्या होती है, इसमें सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर जो होता है आपका आ जाता है, ठीक है। लेकिन आपका डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम होता है तो हर बंदे के पास अपनी अपनी कॉपी है, तो अगर किसी बंदे का सिस्टम क्रैश भी कर जाता है तो मतलब कुछ भी प्रॉब्लम आ जाती है तो वो दूसरे के पास वो कॉपी है, ठीक है। या फिर आपने किसी ना किसी सर्वर पर डाल रखी है तो वहां पे भी आपके पास वो कॉपी है। कूल, तो डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। So Git does not necessarily rely on central server to store all the files और the version of the project. Instead every user clones a copy of the repository. तो रेपोजिटरी का मतलब क्या होता है, बेसिकली आपकी जो प्रोजेक्ट होते हैं जो आप गिट पर रखते हो उसको एक रेपोजिटरी कहते हैं, जिसे हम रेपो भी बोल सकते हैं, ठीक है, शॉर्ट में रेपो बोलते हैं। तो बेसिकली आपका जो प्रोजेक्ट है जो गिट के ऊपर है उसे वो रेपोजिटरी कहते हैं, ठीक है, रेपोजिटरी या फिर रेपो कुछ भी। And has the full history of the project on their own hard drive. अब उस प्रोजेक्ट के अंदर अभी तक क्या हुआ है, कितने वर्जन इसके अंदर आए हैं, कितने चेक पॉइंट्स इसके अंदर आए, कितने कमिट्स किस बंदे ने किए हैं, वो सारी की सारी हिस्ट्री उस हार्ड ड्राइव पे होती है, हर बंदे की हार्ड ड्राइव पे होती है, ठीक है। तो जितने भी आपके प्रोजेक्ट्स की कॉपीज होती हैं, क्लोन्स होते हैं, उन सभी के पास वो सारी सारी हिस्ट्री प्रेजेंट होती है। डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम होता है वर्जन कंट्रोल सिस्टम, ये डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन कंट्रोल सिस्टम है गिट। और ये जिस बंदे ने बनाया था लाइनस टॉर्वाल्ड्स, उसने वो लिनक्स भी बनाया, दोनों बना के उसने ओपन सोर्स कर दिया है आपके यूज़ के लिए, ठीक है, काफ़ी कूल बंदा। Okay, this clone has all the metadata of the original file. The original itself is stored on the self-hosted server on a third-party hosting service like GitHub. तो इस लाइन का मतलब क्या है कि आपके पास तो है ही वो सारी सारी चीज़ें, सारे सारे प्रोजेक्ट का मेटा डेटा की हिस्ट्री क्या थी और आ, कब क्या चेंजेस थे, वो सारे सारे आपके पास हैं। लेकिन साथ ही साथ आपने वो प्रोजेक्ट जो है आपका अपने कंप्यूटर में रख के एक सेंट्रल जगह पे भी रख दिया, होस्ट कर दिया एक सर्वर पे, जिस जो गिटहब हो सकता है और भी काफ़ी सारे होते हैं, गिट लैब होता है, ठीक है, मल्टीपल होते हैं। तो कोई, कुछ कोई भी ऑर्गेनाइजेशन कुछ भी यूज़ कर सकती है, ठीक है। गिटहब अभी भी आपका माइक्रोसॉफ्ट ने एक्वायर कर लिया, ठीक है, काफ़ी बड़ी कंपनी हो गई है। तो लोग बेसिकली करते क्या है, लोग अपने पास तो रखते ही हैं वो सारा सारा डेटा और वो अपना गिटहब पर भी पोस्ट कर देते हैं उस डेटा को। और वो जो रेपोजिटरी होती है वो आपकी अगर गिटहब के ऊपर पोस्टेड है तो उसके ऊपर आपको गिटहब ऑप्शन देता है, हम वो देखेंगे, प्राइवेट बनाने का या पब्लिक बनाने का। तो अगर आपने पब्लिक बना रखी है तो कोई भी आपकी वो रेपोजिटरी ले सकता है, उसके अंदर चेंजेस करके आपको बोल सकता है कि ये चेंजेस आप मेरे ले लो, ठीक है। ओपन सोर्स प्रोजेक्ट जिन्हें कहते हैं, आपने अपना प्रोजेक्ट ओपन सोर्स कर दिया। या फिर आप प्राइवेट बना सकते हो अगर आप एक ऑर्गेनाइजेशन हो और आपने कोई ऐप बना रहे हो सपोज करो, और आप चाहते हो उसका दूसरी दुनिया को पता ना चले, तो आप उसके अंदर प्राइवेट रेपोजिटरी बना सकते हो जिससे कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन के जो लोग हैं सिर्फ वही यूज़ कर सकें उसे, ठीक है। तो इस टाइप से आपका गिटहब भी होता है। तो गिट और गिटहब किस तरीके से आपस में काम कर रहे हैं वो देखते हैं आज, ठीक है। गिट के ऊपर जो कमांड्स रन होते हैं वो देखते हैं।
उससे पहले जान लेते हैं वाई यूज गिट। तो अभी मैंने आपको ठीक से बताया नहीं वाई यूज गिट, तो आज पूरा देख लेते हैं। तो सबसे पहला जो मैंने आपको बता दिया अंडू मिस्टेक्स, आप इसमें मिस्टेक्स को अंडू कर सकते हो। इसमें होता क्या बेसिकली, सपोज करो ये आपका फाइल था कोई, ठीक है, इस फाइल में आपने कोई लाइन लिखी, उसके बाद आपने कोई और लाइन लिखी इस फाइल के अंदर बाद में, तो यहाँ पे आपने एक चेक पॉइंट बना दिया। जैसे आपके गेम्स में नहीं होते चेक पॉइंट्स, आपने जैसे मारियो को लेके जा रहे हो, मारियो यहाँ मर गया तो यहाँ पे वो चेक पॉइंट बन के तैयार हो जाएगा, मतलब वापस यहीं से जिंदा होगा, रिस्पॉन होगा। उसी तरीके के चेक पॉइंट्स ये भी होते हैं। इसका मतलब क्या है कि अगर आपकी ये फाइल किसी तरीके से आपको नहीं चाहिए, मतलब कुछ भी प्रॉब्लम आ गई इस फाइल के अंदर, तो आप इस वापस चेक पॉइंट पर जा सकते हो। तो इसका मतलब क्या है, कल को आपने सपोज करो इस फाइल के अंदर मल्टीपल चेंजेस कर दिए और इसकी वजह से या फिर कुछ लाइनें हटा भी दी, ठीक है, कुछ लाइनें हटा दी, कुछ लाइनें ऐड कर दी, जिनकी वजह से ये वाली फाइल जो होगी वो बगी बन गई थोड़ी। तो आप चाहते हो कि यार पुराने वाले वर्जन पे आप भी जाना चाहता हूँ मैं, तो पुराने वाले चेक पॉइंट पे आप इजीली रिवर्ट कर सकते हो और आपका प्रोजेक्ट जो होगा वो पुरानी वाली फाइल्स को शो करने लगेगा। तो अंडू मिस्टेक्स करने के काम में आता है, ठीक है। वो कमांड जेड या फिर कंट्रोल जेड आप बार बार नहीं कर सकते, अगर आपने फाइल सेव करी तो बिल्कुल नहीं कर सकते, लेकिन इसकी हेल्प से आप वो कर सकते हो क्योंकि ये सारी सारी हिस्ट्री अपने अंदर स्टोर करके रखता है Git. Distributed development, distributed development का मतलब क्या है कि इसके अंदर एक प्रोजेक्ट के ऊपर मल्टीपल लोग एक साथ काम कर सकते हैं और उस वो मैनेजमेंट भी काफी अच्छे तरीके से इसके अंदर ये हैंडल कर सकता है गिट। का मतलब क्या है, एक प्रोजेक्ट है और सपोज करो एक फीचर है, वो एक बंदा बना रहा है, दूसरा फीचर दूसरा बंदा बना रहा है, तीसरा फीचर तीसरा बंदा बना रहा है, और बाद में क्या करते हैं ये अपने फीचर्स को मर्ज कर देते हैं और एक प्रोजेक्ट के अंदर तीन फीचर्स पैरेलली चल रहे हैं, पैरेलली डेवलप हो रहे हैं, ठीक है। तो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जो होती है उनके अंदर एक ही डेवलपर नहीं होता एक प्रोजेक्ट के ऊपर, मल्टीपल डेवलपर्स होते हैं सिंगल प्रोजेक्ट पर जो काम कर रहे होते हैं, और हर कोई अपने अलग अलग फीचर्स को बना रहा होता है। कई बार दो फीचर्स क्लैश भी कर रहे होते हैं या फिर दो फीचर्स के लिए जो सिंगल फाइल यूज हो रही है वो क्लैश कर रही होती है, तो उसकी मैनेजमेंट कैसे होगी वो सारी सारी गिट आपकी हैंडल करता है और काफ़ी ग्रेसफुली हैंडल करता है और काफ़ी वर्ल्ड वाइड यूज होता है गिट। अगला है आपका डोंट मिक्स थिंग्स अप। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आप अगर मल्टीपल चीज़ों पर काम कर रहे हो तो उनको आप मल्टीपल अलग अलग ब्रांचेस में रख सकते हो। अब उसके अंदर ब्रांचेस का कंसेप्ट होता है कि अगर आपको कोई एक फीचर बनाना है या फिर कुछ भी नया काम करना है तो उसको आप एक सेपरेट अलग ब्रांच में कर सकते हो काम, और इससे आपका जो मेन फ्लो था वो ख़राब नहीं होगा। और जब वो आपकी ब्रांच बन के तैयार हो जाए तो उस ब्रांच को आप अपने मेन फ्लो में मर्ज कर लो, ठीक है। तो इसमें ये ब्रांचिंग का, मर्जिंग का, ये सब कंसेप्ट होता है इसके अंदर, गिट के अंदर। तो होता क्या है, तो इसके अंदर कुछ इस तरीके से होता है। सपोज करो आप ये कुछ काम करते आ रहे हो, ठीक है, ये आपकी टाइमलाइन है, ये लाइन आपकी टाइमलाइन है, ठीक है, और इसके अंदर आपका कुछ प्रोजेक्ट है और इस पर आप काम करते आ रहे हो, और फिर आपको कुछ टाइम पर बाद लगा यार अब एक नया फीचर बनाना चाहिए मुझे, तो अगर आप नया फीचर इसी के अंदर आप बनाने लग जाओगे तो हो सकता है आप कुछ गड़बड़ कर दो और फिर आप वापस ना आ पाओ उससे। तो आप क्या करोगे, या फिर आप चाहते हो कि आपको दो तीन अलग अलग काम करने हैं और वो सेपरेटली चलते रहें, मतलब पैरेलली चलें, सेपरेटली चलें, एक दूसरे के ऊपर डिपेंड ना करें, तो आप क्या करोगे, यहाँ से आप एक ब्रांचिंग कर लोगे। ब्रांचिंग का मतलब क्या है कि यहाँ इस पॉइंट पर जो प्रोजेक्ट था आपका वो सेम टू सेम प्रोजेक्ट आपका यहाँ आ चुका है। और अब आप इस प्रोजेक्ट के ऊपर अपना काम करोगे तो ये वाली जो आपकी लाइन है ये इससे इंडिपेंडेंट होगी, ठीक है। समझ में आ रहा है कुछ? तो इसका मतलब यहाँ पे अगर आप कुछ भी चेंजेस कर रहे हो वो यहाँ रिफ्लेक्ट नहीं होंगे। सिमिलरली अगर आपने इन द इन फ्यूचर कभी और दूसरी ब्रांच बना सकते हो आप, तो यहाँ पे फीचर नंबर वन आप बना रहे हो या फीचर नंबर टू आप बना रहे हो, इस तरीके से आप मल्टीपल फीचर्स बना रहे हो। और जब आपके फीचर्स बन के तैयार हो जाएं तो आप अपनी मेन ब्रांच के अंदर, जिसे हम मास्टर ब्रांच भी कहते हैं, ये आपकी मास्टर ब्रांच होती है, इसके अंदर आप इसे मर्ज कर लो। तो ये मर्ज करते ही वो सारा कोड जो आपने यहाँ लिखा था वो सारा सारा कोड आपका मेन ब्रांच के अंदर आ चुका है। तो ये सब किस तरीके से होता है, ब्रांचिंग किस तरीके से होती है, मर्जिंग कैसे होती है, ये सब हम आज देखने वाले हैं जब हम गिट के ऊपर गिट के ऊपर जो बेसिक कमांड्स होते हैं वो सब देखेंगे। अगला पॉइंट आता है आपका कम्युनिटी सपोर्ट। तो कम्युनिटी सपोर्ट गिट के ऊपर बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, मतलब गिट काफ़ी दिनों से यूज़ होता आ रहा है आपका और काफ़ी बड़ा कम्युनिटी सपोर्ट है। तो इसका मतलब क्या होता है, काफ़ी सारे लोग यूज़ कर रहे हैं इसे। तो अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम आती है, कभी भी कभी भी आप स्टक होते हो किसी जगह पर, तो वो प्रॉब्लम आपसे पहले मिलियंस ऑफ यूजर्स को पहले आ चुकी होगी और तो आपको सोल्यूशन उसका इजीली कहीं भी मिल जाएगा नेट पे। और आज ही एक पढ़ा था मैंने कहीं पे, तो GITHUB जो है आपका वो आपका फोर्टी मिलियन यूज़र्स उसके अंदर आ चुके हैं, फोर्टी मिलियन डेवलपर्स उसके ऊपर लाइव हैं इस टाइम पे। तो उसके जो आपके सीईओ हैं, अब तो माइक्रोसॉफ्ट ने एक्वायर कर लिया, नेट फ्रीडमैन, उन्होंने कहा था कि this is by far the most valuable social media platform, ठीक है। तो हाँ, क्योंकि काफ़ी सारे डेवलपर्स उसके ऊपर uh, मिलते हैं, आपस में बात करते हैं और किसी प्रोजेक्ट के ऊपर काम करते हैं एक साथ, ठीक है। उससे लर्निंग बहुत ज़्यादा बढ़ती है, आप इंटरेक्ट करते हैं लोगों के साथ, ठीक है। तो टीम वर्क स्पिरिट भी बहुत ज़्यादा आती है। तो ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है किसी कंपनी के लिए जब आप एज एन एम्प्लॉय जा रहे हो तो उसके पास आ, कि आप कितने बड़े टीम प्लेयर हो, ठीक है। आप मल्टीपल बंदों के साथ इंटरेक्ट करके काम कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। आ, और जब आप ओपन सोर्स प्रोजेक्ट कर रहे होते हो तो आप मल्टीपल लोगों के साथ तो मिलते ही मिलते हो, आपका खुद का नॉलेज भी बढ़ता ही बढ़ता है। तो जब आपने पोर्टफोलियो के अंदर वो प्रोजेक्ट्स डालते हो जो ओपन सोर्स प्रोजेक्ट में जिनमें आपने कंट्रीब्यूट किया है, तो इससे देख के लगता है आपके पोर्टफोलियो से कि आप कितने डेडिकेटेड हो, है ना, कितने हार्ड वर्किंग हो और आ, मतलब कितने पैशनेट हो कोडिंग के लिए। तो ये सब देख के लगता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको ओपन सोर्स प्रोजेक्ट में काम करना चाहिए और आज पता चल जाएगा आपको कैसे काम करना चाहिए, ठीक है, कैसे आपको प्रोजेक्ट उठाना है, कोई सा भी कंट्रीब्यूट करना है किसी भी तरीके से, ठीक है, भले वो रीडमी फाइल के अंदर चेंजेस करने हो वो भी कंट्रीब्यूशन होता है और वो बहुत हेल्पफुल होता है आपके लिए, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली हमने देख लिया वाई यूज़ गिट, कि आप गिट को क्यों यूज़ करना चाहिए आपको, ठीक है। और तो अब देख लेते हैं कैसे यूज़ करना चाहिए। तो सबसे पहले तो इंस्टॉल करना है आपको गिट। तो अगर आपके पास विंडोज़ मशीन है तो विंडोज़ में भी इंस्टॉल कर सकते हो, आपके पास मैक है तो मैक में, लिनक्स के अंदर भी इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। तो ये वो लिंक है, डाउनलोड लिंक, या फिर गूगल पर सर्च करो गिट डाउनलोड, और जो गिट की वेबसाइट है गिट एस सी एम, वहाँ से डाउनलोड कर लो। इसके ऊपर मैं अगर क्लिक करूँगा तो यहाँ से आप डाउनलोड कर लोगे, ठीक है, डाउनलोड। और मैक होगा तो डी एम जी फाइल डाउनलोड हो जाएगी, ई एक्स जी फाइल डाउनलोड हो जाएगी अगर आपके पास विंडोज़ है। कुछ नहीं करना, नेक्स्ट नेक्स्ट करना है और आपका इंस्टॉल हो जाएगा गिट। तो जैसे आपका गिट इंस्टॉल हो जाता है उसके बाद आपको अपने टर्मिनल में आना है। जैसे मैं यहाँ पे अपने टर्मिनल के अंदर आया और लिखना आपको गिट वर्जन, अगर ये कमांड रन हो पा रही है, आपको अगर वर्जन दिख रहा है तो आपने गिट सक्सेसफुली इंस्टॉल कर लिया। अगर आपने सक्सेसफुली इंस्टॉल नहीं किया तो मैं जो बताया कम्युनिटी सपोर्ट बहुत ज़्यादा है, नेट पर सेम टू सेम एरर छापो, आपको पक्का सोल्यूशन मिल जाएगा उसका, ठीक है। बट बहुत आसान होता है गिट इंस्टॉल करना, कुछ नहीं करना होता, नेक्स्ट नेक्स्ट दो तीन बार करना होता है और आपका गिट इंस्टॉल हो जाता है। आपके विंडोज़ में गिट बैश इंस्टॉल हो जाता है, ठीक है। तो अगर आपको किसी भी फोल्डर के अंदर आप राइट क्लिक करोगे तो आपका गिट बैश खोल सकते हो, तो वो भी एक टर्मिनल खुल जाएगा आपका। तो उस टर्मिनल के अंदर भी आप कर सकते हो सेम चीज़, आप अपने नॉर्मल कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर भी कर सकते हो। तो हम, हम, हम यहाँ पे टर्मिनल में कर रहे हैं, जैसे आप विंडोज़ के अंदर अपने कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर कर सकते हो, नहीं तो गिट बैश जो आपका खुलता है उसके अंदर भी सेम चीज़ कर सकते हो, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। तो गिट हमने इंस्टॉल कर लिया है, उसके बाद बेसिक कमांड्स का स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक प्रोजेक्ट बनाते हैं और देखते हैं उस प्रोजेक्ट के अंदर हम किस तरीके से गिट को यूज़ कर रहे होंगे। तो सबसे पहले एक प्रोजेक्ट बनाएंगे। तो आ, जैसे एक फोल्डर बना लिया मैंने, तो डेस्कटॉप पर जाओ अपने और एक न्यू फोल्डर बना लो। ये फोल्डर जैसे मैंने बनाया लर्न गिट रेपो, तो लेट्स सी, तो अभी ये एम्प्टी है, ठीक है, खाली है, देख रहे हो, learn git repo empty folder है। आपने भी एक एम्प्टी फोल्डर बना लिया होगा। उसके बाद अपने टर्मिनल के अंदर मूव कर जाओ इस फोल्डर के अंदर, तो C D into your learn git repo. तो सी डी मतलब चेंज डायरेक्टरी कमांड होती है ये सी डी। तो कई बार यार सी डी के अंदर भी लोगों को प्रॉब्लम्स आ जाती है, ठीक है, बहुत सिली सिली प्रॉब्लम्स आती हैं। जैसे कि कई बार होता है सी डी कर दिया, उसके बाद यहाँ पर स्पेस नहीं लगाया, ठीक है, तो ये स्पेस लगाना मत भूलना यार। और आ, ये बिल्कुल सेम टू सेम ऐसे लिखना जो आपके फोल्डर का नाम है, वरना काम नहीं करती सी डी कमांड, ठीक है। और कई बार सी डी डेस्कटॉप नहीं कर पाते लोग सी डी डेस्कटॉप, क्योंकि वो डी जो होता है डेस्कटॉप का स्मॉल रख रहे होते हैं, तो काफ़ी केस सेंसिटिव चीज़ होती है ये, तो याद रखना, ठीक है। सी डी कमांड बहुत इंपॉर्टेंट कमांड होती है। ऐसी एक एल एस कमांड होती है, अगर आप विंडोज़ के अंदर हो तो आपके पास डी I R command होगी। एल एस से आपका लिस्ट हो जाता है जो भी इसके अंदर फाइल्स हैं। तो अभी एम्प्टी है, देख रहे हो, एल एस करा मैंने, कुछ भी नहीं दिखा, तो मेरा फोल्डर एम्प्टी है। ओके, इसके अंदर गिट इनिशियलाइज करते हैं, गिट स्टार्ट करते हैं। तो इनिशियलाइज करने के लिए कमांड होती है git init, init, init मतलब initialize, to initialize git repository for a new, for a new और एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट, ठीक है। तो हमारा ये न्यू प्रोजेक्ट है। अगर आपका एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट है जिसके अंदर आपने गिट इनिशियलाइज नहीं किया, जिसके अंदर आपने गिट अभी तक डाला नहीं है, वर्जन कंट्रोल सिस्टम कुछ भी नहीं डाला उसके अंदर, तो आपको गिट इनिट कमांड रन करनी है इस फोल्डर के अंदर जाके। तो गिट इनिट ये करते यहाँ पर लिखा रहा है इनिशियलाइज्ड एम्प्टी गिट रेपोजिटरी, और ये फोल्डर है और ये हमारा फोल्डर है, ठीक है। इसके अंदर कुछ भी नहीं आया अभी भी, लेकिन गिट इनिशियलाइज हो चुका है। इसका मतलब क्या है, अगर मैं इसके अंदर लिखूंगा गिट स्टेटस, तो on branch master no commits yet, ठीक है। तो गिट इनिशियलाइज हो चुका है इस फोल्डर के अंदर। अभी हम मास्टर ब्रांच के अंदर है, तो जैसे मैंने आपको बताया था एक मास्टर ब्रांच होती है, तो ब्रांचिंग का सिस्टम क्या होता है, सबसे पहले जैसे आप इनिशियलाइज करते हो गिट को तो आपको एक ब्रांच मिल जाती है मास्टर ब्रांच, जिसके अंदर आप काम करोगे। उसके बाद आप मल्टीपल ब्रांचेस उस मास्टर ब्रांच से बना सकते हो। तो जरा इस एम्प्टी प्रोजेक्ट के अंदर हम थोड़े से फाइल्स डालते हैं। तो एक फाइल बना लेते हैं, कमांड एस, इसको सेव कर लेते हैं। आ, एक पाइथन फाइल बनाते हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ता, कोई भी फाइल बना सकते हो आप, java फाइल बना रहे हो, java प्रोजेक्ट बना रहे हो कोई भी, ठीक है, या फिर जैसे मैंने बताया था आपको नोड जज प्रोजेक्ट बना रहे हो, वर्ड डॉक्यूमेंट सेव कर रहे हो, कुछ भी मतलब कर रहे हो, आप वहाँ पे गिट यूज़ कर सकते हो, वर्जन कंट्रोल सिस्टम।
ओके, तो लेट्स से इसका नाम रखता हूँ हेलो वर्ल्ड डॉट पाई। तो मैं पाइथन फाइल बना रहा हूँ एक, कैंसिल, लर्न गिट रेपो के अंदर सेव करना है, सेव। ओके, तो ये एक फाइल यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है। और लेट्स से इसके अंदर कुछ डालते हैं, प्रिंट हेलो वर्ल्ड, इसको सेव कर लिया मैंने। आ, तो सेव कर लिया इसके अंदर। आ, तो अब कमांड होती है अगली गिट ऐड, ठीक है। गिट ऐड का मतलब क्या है, तो बेसिकली इसके अंदर स्टेजिंग एरिया होता है, तो आपको समझाता हूँ मैं ठीक से। तो अब हम जो काम करने आ रहे हैं वो आपका वो वाला काम है जो मैंने आपको बताया था ना, चेक पॉइंट्स बना रहे होते हैं आप, चेक पॉइंट्स बनाते हो, ये काम कर लिया, चेक पॉइंट बना लिया, ये काम कर लिया, चेक पॉइंट बना लिया। इससे फायदा क्या होता है, आप वापस उस चेक पॉइंट पर जा सकते हो कभी आपने कुछ गलत कर दिया तो, ठीक है। तो हम वही करने वाले हैं। तो चेक पॉइंट बनाने से पहले, ये आपका चेक पॉइंट है, चेक पॉइंट जो होता है कमिट होता है इसके अंदर, गिट के अंदर उसे कहते हैं कमिट, ठीक है। तो कमिट करने से पहले एक स्टेजिंग एरिया होता है और ये आपकी मल्टीपल फाइल्स हैं। तो अब ये फाइल्स सपोज करो स्टेजिंग एरिया के अंदर नहीं है, तो स्टेजिंग एरिया के बाद ही आप कमिट कर सकते हो। तो आप क्या करते हो, जब भी किसी फाइल के अंदर आपने चेंज किया, लेट्स से इस फाइल के अंदर आपने कुछ चेंजेस किए, ये इस फाइल के अंदर, तो आप क्या करोगे, इस फाइल को अपने स्टेजिंग एरिया के अंदर ऐड कर दोगे। उसके लिए कमांड होती है आपकी गिट ऐड, उसके बाद फाइल का नाम, ठीक है, गिट ऐड फाइल का नाम, तो अभी हम देखेंगे। उसके बाद आपकी वो फाइल स्टेजिंग एरिया के अंदर आ जाएगी और स्टेजिंग एरिया के अंदर आप, आप डालते जाओगे, मतलब जैसे जैसे आप काम करते जाओगे मल्टीपल फाइल्स के ऊपर, आप उसको स्टेजिंग एरिया के अंदर डालते जाओगे गिट ऐड करके ही, ठीक है। और फिर ये वाली फाइल भी आ जाएगी। फिर आपको जब लगता है कि अब यहाँ पे मुझे चेक पॉइंट बना देना चाहिए, ठीक है, जब आपको लगता है कि यहाँ पे चेक पॉइंट बना देना चाहिए, यहाँ पे कमिट कर देना चाहिए, तो वहाँ पे आप कमिट कर दोगे गिट कमिट कमांड के साथ, गिट कमिट, और फिर वो सारी सारी फाइल्स जो आपकी स्टेजिंग एरिया के अंदर थी वो आपकी कमिट हो जाएंगी, ठीक है, और आपकी कमिट हो जाएंगी वो सारी सारी फाइल्स। तो आपका जो चेंजेस थे वो एक चेक पॉइंट बन चुका है वहाँ पे, ठीक है। तो वही है, तो गिट ऐड करने से आपकी वो फाइल्स जो हैं, जो अभी है नहीं स्टेजिंग एरिया के अंदर, जिनके अंदर आपने चेंजेस किए हैं कुछ, वो आपकी स्टेजिंग एरिया के अंदर आ जाएंगी। समझ में आ गया? तो स्टेजिंग एरिया के अंदर डालते हैं इस फाइल को हेलो वर्ल्ड डॉट पाई को, जो कि अभी नहीं है। तो git add hello world dot py, ठीक है। तो मैंने हेलो लिखा, उसके बाद मैंने टैब हिट किया, टैब बटन, उससे पूरा का पूरा अपने आप ही ऑटो कंप्लीट हो गया ये, ठीक है। तो ये भी आपका एक तरीका होता है, आपको मैंने काफ़ी बार बता दिया वैसे। तो गिट ऐड और उसके बाद फाइल का नाम, इससे क्या होगा, ये फाइल आपकी स्टेजिंग एरिया के अंदर चली जाएगी, ठीक है, कूल। अभी आपकी फाइल स्टेजिंग एरिया के अंदर है। अगली कमांड होती है आपकी गिट स्टेटस। गिट स्टेटस से होता क्या है, ये आपको बताता है कि आपकी जो करंट कमिट है, जो या फिर जो भी करंट चेंजेस आपने किए हैं, तो आपके क्या क्या चेंजेस हो रखे हैं, कौन कौन सी फाइल्स आपकी स्टेजिंग एरिया के अंदर हैं और कौन कौन सी फाइल के अंदर आपने चेंजेस किए हैं जो आपकी स्टेजिंग एरिया के अंदर नहीं है, ठीक है। ये सारी सारी चीज़ें आपको गिट स्टेटस से पता चलती हैं। List the file you have changed and those you still need to add और कमिट, ये सारी सारी फाइल्स आपको लिस्ट uh, कर देता है। ये आपको बेसिकली अभी आपके प्रोजेक्ट का स्टेटस बता देता है, गिट स्टेटस। तो जरा देखते हैं git status, git स्टेटस, तो ये बता रहा है नो कमिट्स येट, अभी आप मास्टर ब्रांच में हो, on master branch, no commits yet, changes to be committed, जो चेंजेस आपको कमिट करने हैं वो ये हैं। न्यू फाइल बनाई है आपने एक हेलो वर्ल्ड डॉट पाई। तो यहाँ पे हमें पता चलता है कि हमारी कौन कौन सी फाइल चेंज हुई है, किस किस फाइल के अंदर हमने चेंजेस किए हैं, या फिर कौन कौन सी नई फाइल बनाई है, ठीक है। वो सारी सारी फाइल्स आपकी यहाँ पर लिस्ट हो जाती हैं। अगर आपने न्यू फाइल बनाई तो आपकी न्यू फाइल बताएगा, अगर आपने किसी एग्जिस्टिंग फाइल के अंदर कुछ चेंजेस किए हैं तो आपके वहाँ पर मॉडिफाइड लिखा आएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे हेलो वर्ल्ड डॉट पाई बनाई है, तो हम इसको हमने स्टेजिंग एरिया के अंदर डाल दिया है, ठीक है। Changes to be committed, git add जब हमने किया था तो ये हेलो वर्ल्ड डॉट पाई हमारी स्टेजिंग एरिया के अंदर चली गई थी। लेट्स सपोज मैं एक और फाइल बनाता हूँ इसके अंदर और इस फाइल को नाम देता हूँ मैं फॉर लूप्स डॉट पाई, ठीक है। और यहाँ पे एक फॉर लूप लगा देते हैं, ठीक है। इसको सेव कर लेते हैं और अब दोबारा से गिट स्टेटस फाइल रन करते हैं, गिट स्टेटस कमांड। तो पहले तो मैं क्लियर करता हूँ, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लिखी आ रही हैं, क्लियर गिट स्टेटस। तो अब क्या लिखा आ रहा है, अब यहाँ पे आ रहा है कि एक न्यू फाइल आपने बनाई है जो हेलो वर्ल्ड डॉट पाई है, जो पहले भी लिखी आ रही थी, ये आपकी चेंजेस टू बी कमिटेड, मतलब ये स्टेजिंग एरिया के अंदर है और ये आपको कमिट करनी है अभी। और उसके साथ साथ लिखा आ रहा है एक अनट्रैक्ड फाइल है, इस फाइल को अभी आपने ट्रैक करना भी स्टार्ट नहीं किया है, जो क्योंकि आपने एक नई फाइल बनाई है जिसको आपने अभी ट्रैक करना स्टार्ट नहीं किया, उसको ट्रैक करने के लिए आपको गिट ऐड कमांड रन करनी है और ये वाली फाइल आपकी वो ट्रैक होने लग जाएगी, ठीक है। तो ये वाली फाइल आपकी अभी कमिट हो जाएगी अगर आप कमिट करोगे तो, और ये वाली फाइल आपकी कमिट नहीं होगी क्योंकि ये अभी स्टेजिंग एरिया के अंदर नहीं है। तो अगली अगली आपकी जो कमांड है वो होता है गिट कमिट, ठीक है। गिट कमिट से क्या होता है, आपके commit changes to the head, आपके चेंजेस कमिट हो जाता है। कमिट होने का मतलब क्या, आपका यहाँ पे चेक पॉइंट बन चुका है। कूल। चेक पॉइंट बनने का मतलब है अगर आप आ, इस फाइल के अंदर या फिर आ, इस इस पॉइंट के बाद कुछ चेंजेस करना स्टार्ट करते हो, कुछ भी चेंजेस करते हो अपने प्रोजेक्ट के अंदर, तो इस पॉइंट के ऊपर आप वापस आ सकते हो और जितनी भी फाइल्स थी वो सब के सब अपनी ओरिजिनल स्टेट में, उस स्टेज में वापस आ जाएंगी जो इस पॉइंट पे थी, ठीक है। तो काफ़ी पावरफुल चीज़ होती है ये। आ, तो गिट कमिट कमांड होती है, इससे आप कमिट कर सकते हो। इसके अंदर माइनस एम लिखोगे और कमिट मैसेज भी डाल सकते हो आप। तो आप यहाँ पर बता सकते हो कि मैंने क्या क्या चेंजेस किए अभी तक आ, इस कमिट के अंदर, ठीक है। तो लोग यहाँ पे बताते हैं, मतलब जनरली यही होता है कि गिट कमिट के साथ आप एक मैसेज रखते हो और उस मैसेज में आप बताते हो कि मैंने अभी इन फाइल्स के साथ क्या क्या चेंजेस किए। तो आपको मतलब एक छोटा सा मैसेज देना होता है, लेकिन उस मैसेज से पता चलना चाहिए बंदे को, देखने वाले को, कि इस कमिट के अंदर क्या क्या चेंजेस हुए थे, किस किस फाइल के साथ छेड़ा था आपने, या फिर क्या कौन सा फीचर आपने डाला, या फिर कौन सा बग आपने हटाया, या फिर क्या आपने मर्ज किया यहाँ पे, या फिर क्या आपने यहाँ पे अपना मर्ज कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व किया। तो बेसिकली काफ़ी सारे कमिट मैसेजेस होते हैं, आप यहाँ पे अपना कुछ भी मैसेज डाल सकते हो। तो आप यहाँ पे बताते हो कि इस कमिट के अंदर आपने क्या चीज़ की है, ठीक है। तो लेट्स से मैं फॉर लूप्स डॉट पाई को नहीं डाल रहा, सिर्फ हेलो वर्ल्ड डॉट पाई को कमिट कर रहा हूँ। तो गिट कमिट माइनस एम के बाद डबल कोट्स में हम लिखेंगे कमिट मैसेज। तो क्या कमिट मैसेज है, तो हेलो वर्ल्ड एडेड, ये लिख सकते हो। या फिर जो सबसे फर्स्ट कमिट होता है, सबसे फर्स्ट कमिट उसको हम इनिशियल कमिट भी बोलते हैं, कन्वेंशन होती है ये, तो इनिशियल कमिट भी कह सकते हैं, इनिशियल कमिट। कूल। तो इससे आपकी वो जो फाइल थी वो कमिट हो चुकी है और यहाँ पे लिखा आ गया created more this hello world dot py, और यहाँ लिखा रहा है एक फाइल चेंज्ड वन इंसर्शन, तो ये फाइल फाइल आपकी चेंज हुई है। अगर आप अब लिखोगे गिट स्टेटस तो यहाँ पे वो जो आपने हेलो वर्ल्ड डॉट पाई बनाई थी वो नहीं लिखी आ रही, लेकिन फॉर लूप्स अभी भी बोल रहा है कि ये अनट्रैक्ड फाइल है, ठीक है। तो वो जो फाइल थी आपकी हेलो वर्ल्ड वाली वो आपकी कमिट हो चुकी है, ठीक है। वो स्टेजिंग एरिया से हट चुकी है और यहाँ पे जा चुकी है कमिट के अंदर। अब वो स्टेजिंग एरिया के अंदर नहीं रही, वो कमिट हो चुकी है। और इसका मतलब क्या है कि let's say let's say अब मैं फॉर लूप्स के फॉर लूप्स वाली फाइल को भी कमिट करना चाहता हूँ, तो उसके लिए भी सेम हम वही चीज़ करेंगे, गिट ऐड, पहले इसको स्टेजिंग एरिया में डालेंगे, git add for loops dot py and then git commit minus m for loops understood, ठीक है। तो यहाँ पे आपने इसको भी कमिट कर लिया। तो आगे मूव करते हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पर गिट वर्कफ्लो मैंने कुछ बनाया हुआ है और ये एक डायग्राम है, इसमें सबको समझ में आ रहा होगा आपको कि एक आपकी वर्किंग डायरेक्टरी होती है और एक स्टेजिंग एरिया होता है, एक लोकल रेपो होता है और एक रिमोट रेपो होता है, जिसके ऊपर अभी हम बाद में देखेंगे जब हम गिटहब की बात कर रहे होंगे। तो ये रिमोट रेपो तब काम में आता है। लोकल रेपो मतलब लोकल रेपोजिटरी जो हमारे लैपटॉप के अंदर है, ठीक है, लोकल हमारी हार्ड ड्राइव के अंदर जो है वो, और रिमोट रेपो जो आपकी एक सर्वर पर कहीं पर होस्टेड है वो, जैसे गिटहब और गिटलैब होते हैं। कूल। तो आप क्या कर रहे हो, आप गिट ऐड करके आप करंट वर्किंग डायरेक्टरी से स्टेजिंग एरिया में लाते हो किसी भी फाइल को गिट ऐड करके, और गिट कमिट करके आप उसे अपने लोकल रेपो के अंदर कमिट कर रहे होते हो, ठीक है। तो आपकी लोकल रेपो के अंदर आ जाती है, लोकल रेपो के हेड में आ जाती है। हेड बेसिकली क्या होता है, जब आप कमिट्स करते आते हो, मल्टीपल कमिट्स होते आते हैं, तो जिस जगह पे अभी आप हो वो आपका हेड होता है, ठीक है। इस हेड को आप कहीं भी ला सकते हो, ठीक है। ये मल्टीपल कमिट्स हैं, और जैसे मैंने अभी दो कमिट किए, एक इनिशियल कमिट और एक फॉर लूप एडिड, दो कमिट है, तो मेरा हेड अभी फॉर लूप एडिड वाले कमिट के ऊपर है, ठीक है। और यहाँ पे भी आप मूव कर सकते हो जब आपको वापस आना होता है कि आप, आपको ये वाली फाइल नहीं चाहिए, आपको वापस आना है, तो आप वापस भी आ सकते हो। और अगर आपको देखना है कि आपके सारी सारे कमिट्स जो हैं ये कहाँ पर हैं, तो आपको ये दिख सकते हैं इस कमांड के साथ। तो पहले क्लियर करता हूँ मैं इसे। तो गिट लॉग, ठीक है, git log, L O G log, इससे आपको पूरा का पूरा लॉग मिलता है। गिट लॉग हिट करते हैं तो अभी तक हमारे दो कमिट्स हैं, ये वाला कमिट है रिसेंट वाला, हेड आपका मास्टर के ऊपर है अभी फ़िलहाल, और ये जो ऑथर है, ठीक है, और ये ईमेल आईडी है, तो ये वाली कमिट थी एक फॉर लूप्स अंडरस्टूड, उससे पहले वाला कमिट ये था इनिशियल कमिट, और ये कमिट का हैश होता है और ये यूनिक हैश होता है हर कमिट के लिए, ठीक है। तो इस कमिट के हैश की हेल्प से आप किसी भी कमिट के ऊपर वापस रिवर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो वो थोड़ा एडवांस हो जाता है, वहाँ तक अभी हम नहीं जाएंगे, ठीक है, कि आपको किस तरीके से आप गिट कमिट रिवर्ट कर सकते हो। वैसे गिट चेकआउट ही करना होता है, ज़्यादा एडवांस नहीं होता वो भी, बट वो नहीं देखते। तो ये हमारा कमिट है फॉर लूप वाला, ये इनिशियल कमिट वाला है, ठीक है। तो जितने भी आपके कमिट्स होते हैं वो सारे सारे आपके गिट लॉग के अंदर आते रहते हैं। ओके, आगे मूव करते हैं। अगला आता है आपका git R M cached file name. तो अगर आप चाहते हो कि आपने स्टेजिंग एरिया के अंदर कोई फाइल डाल दी है लेकिन वो स्टेजिंग एरिया के अंदर अभी नहीं डालनी चाहिए थी, अब इसके ऊपर कुछ काम बच रहा है, तो उसको आप रिमूव भी कर सकते हो स्टेजिंग एरिया से। और उसके लिए जो कमांड होती है वो होती है git R M hyphen hyphen cached और उस फाइल का नाम, ठीक है। To remove file from staging area या फिर उसे अनस्टेज भी कहते हैं, अनस्टेज करना किसी फाइल को। तो let's say for loop करने के बाद मैं यहाँ पे प्रिंट करता हूँ कुछ डन विद फॉर लूप्स, ठीक है। इसे सेव करता हूँ मैं और फिर गिट स्टेटस रन करता हूँ। तो यहाँ पे लिखा रहा मॉडिफाइड, पहले लिखा था न्यू फाइल, अब लिखा रहा मॉडिफाइड, और ये मैंने मॉडिफाई किया है। तो इसको जैसे ही आपने कुछ भी मॉडिफाई या कुछ भी न्यू क्रिएट किया तो आप स्टेजिंग एरिया के अंदर आपको आना पड़ेगा कमिट करने से पहले, ठीक है। तो पहले मैं स्टेजिंग एरिया के अंदर आता हूँ, उसके लिए कमांड रन होगी git add git add for loops. इसके बाद अगर मैं लिखूंगा दोबारा से गिट स्टेटस तो देखते हैं क्या होता है। तो अब यहाँ पे लिखा रहा मॉडिफाइड फॉर लूप्स। तो पहले रेड रेड था, अब ये ग्रीन हो चुका है, तो इससे भी आपको थोड़ा पता चल जाएगा। लेकिन अगर आप कमांड प्रॉम्प्ट यूज़ कर रहे हो तो वहाँ पे तो पूरा का पूरा वाइट होता है, लेकिन गिट बैश यूज़ कर रहे हो तो गिट बैश के अंदर मुझे याद है कि वो कलरफुल होता है इसके अंदर, ठीक है। तो वहाँ से भी पता चल सकता है आपको कि हाँ ये मॉडिफाइड वाला है, ये स्टेजिंग एरिया के अंदर आ चुका है और यहाँ स्टेजिंग एरिया के अंदर नहीं है, वरना आप पढ़ भी सकते हो changes not staged for commit, यहाँ पे लिखा रहा है चेंजेस टू बी कमिटेड, ठीक है। अब हम कमिट कर सकते हैं, तो पहले क्लियर कर लेता हूँ। कमिट करने से पहले मैं आपको बताने वाला था किस तरीके से हम स्टेजिंग एरिया से फाइल को हटा सकते हैं। तो उसके लिए ये वाली कमांड होती है, तो गिट आर एम कैश्ड और उस फाइल का नाम फॉर लूप्स। तो यहाँ पे आपने रिमूव कर दिया फॉर लूप्स, और अगर मैं दोबारा से गिट स्टेटस रन करूँगा तो ये आपकी डिलीटेड फॉर लूप्स और अनट्रैक्ड फाइल है अभी आपकी, ठीक है। तो स्टेजिंग एरिया से आपकी हट चुकी है ये। तो आप चाहो तो उसको दोबारा से स्टेजिंग एरिया के अंदर वापस ला सकते हो, वरना अगर आपको दोबारा से इसके ऊपर आप कुछ और काम करना है उसके बाद स्टेजिंग एरिया के अंदर वापस ला के प्रिंट करना है, जैसे मुझे सपोज करो कुछ और काम करना था, ठीक है, और git add for loops and then git commit तो आप कुछ भी अब कमिट मैसेज डाल सकते हो, जैसे यहाँ पे मैंने क्या किया कि कुछ और काम करना था मुझे, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा कि updated for loops with new कुछ भी। और अब रन करेंगे हम गिट स्टेटस, तो हमारा on branch master nothing to commit working tree clean. तो वर्किंग ट्री जो आपका वो ट्री का मतलब क्या है, वो जो ब्रांच है ना, वो ब्रांच यहाँ पे इन्होंने ऐसे ही बोल रखा है कि आपकी ब्रांच होती है, फिर आपकी मल्टीपल ब्रांचेस बन जाती हैं उससे, तो वो एक ट्री सा बन जाता है, फॉर्म हो जाता है, ठीक है। जो अभी मैंने आपको बनाया था एक मास्टर ब्रांच होती है, उससे मल्टीपल ब्रांचेस बनते रहते हैं, फिर एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच बन जाती है, तो एक तरीके से मास्टर ब्रांच आपका एक आ, जो पेड़ का तना होता है वो होता है, और उससे मल्टीपल ब्रांचेस बन जाती हैं। बट वो क्लीन होना चाहिए, ठीक है, ऐसा नहीं कि कुछ भी फैल रहा है, वापस आपके मा, मास्टर में आने चाहिए वो चीज़ें, मतलब हर चीज़ जो भी निकल रही है उसको वापस कभी ना कभी आना चाहिए, कुछ भी करके कहीं भी नहीं छोड़ देना उस किसी भी ब्रांच को। वो आपका क्लीन ट्री होता है, एक क्लीन प्रोजेक्ट, एक क्लीन ऑर्गेनाइजेशन की निशानी होती है। तो अब हमने देख लिया अब तक आ, कैसे गिट इनिट करना होता है, कैसे गिट ऐड करना होता है, फाइल्स को स्टेजिंग एरिया में लाना होता है, गिट स्टेटस से क्या होता है, गिट कमिट करके आप कैसे कमिट कर सकते हो और आ, कैसे रिमूव कर सकते हो स्टेजिंग एरिया से। अब बात कर लेते हैं ब्रांचिंग की, जो हम देख रहे थे ना, अब जब तक मैंने बताया था आपको कि एक मास्टर ब्रांच होती है, उससे आप मल्टीपल ब्रांचेस बना सकते हो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, ठीक है। अगर आपको उस चीज़ों को सेपरेट रखना है तो वहाँ पे आपकी ब्रांचिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और गिट मेनली उसके लिए भी यूज़ होता है ब्रांचिंग के लिए, ठीक है। तो हम बात कर लेते हैं ब्रांचिंग कैसे होती है। तो गिट ब्रांच और फिर ब्रांच का नाम, इससे आपकी एक नई ब्रांच बन जाती है। तो अगर आप एक करंट किसी ब्रांच के अंदर हो, वहाँ पे आप ये कमांड रन करते हो गिट ब्रांच और उस ब्रांच का नाम, किसी नई ब्रांच का नाम, तो आपकी एक नई ब्रांच बन जाएगी उस करंट ब्रांच से, ठीक है। तो होता क्या, तो होता कुछ ऐसा है कि आपकी एक करंट ब्रांच चाहिए, ठीक है। इनिशियल तो आपकी मास्टर ब्रांच ही होती है जो आपको गिट बना के देता है इनिट करते टाइम पे, उससे आपने गिट ब्रांच किया और एक नई ब्रांच बना ली, तो उसके अंदर आप आगे लेट्स से सपोज करो ये कोई डेव ब्रांच है, उसके बाद आपने इस डेव ब्रांच से दोबारा से अपनी एक नई ब्रांच बना ली और इस ब्रांच का नाम लेट्स से कर दिया आपने अपना नाम डाल के और कुछ फीचर, फीचर वन, ठीक है। तो ये आपकी ब्रांच का नाम हो गया। और इस डेव ब्रांच से कोई और भी बंदा अपना मतलब नई ब्रांच बना सकता है, ठीक है। सपोज करो अभिषेक ने बना ली, इस तरीके से चल रहा है कुछ, और ये डेव चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है। कभी काम हो गया इनका, इसने अपना यहाँ ब्रांच मर्ज कर दी, यहाँ कोई ब्रांच मर्ज हो गई, तो आ, इस ब्रांच के ऊपर सपोज करो आपने ये बनाई और कुछ बग आ गया, तो आपने वो हॉट फिक्स कर दिया बग और फिर वापस इसको डाल दिया इसके अंदर।
तो इस तरीके से कुछ फ्लो होता है आपका। ये आपकी करंट ब्रांच थी, आपने यहाँ से एक नई ब्रांच बना ली और इस ब्रांच से आपने फिर एक नई ब्रांच बना ली, ये ये वाली भी एक ब्रांच बना ली, इस ब्रांच से आपने ये ब्रांच बना ली। तो एक तरीके से ट्री सा बन रहा है ना, वही आपका गिट ट्री होता है, ठीक है। और फिर आप इनको वापस मर्ज कर देते हो। यहाँ पे यहाँ पे ये ब्रांच बन रही है और यहाँ पे ये मर्ज हो रही है ये ब्रांच, और ये यहाँ मर्ज हो रही है, फिर यहाँ मर्ज हो रही है। और फिर जब आपको लगता है कि ये आ, अब ये वर्जन कंप्लीट हो चुका है, इसके अंदर काफ़ी फीचर्स आ चुके हैं, इसको रिलीज़ करना चाहिए, तो आप इसको वापस अपने मा, मास्टर में डाल देते हो, मर्ज कर देते हो और यहाँ पे इसे प्रोडक्शन के लिए रिलीज़ कर देते हो। तो इससे फ़ायदा क्या होता है आपका, ये जो एक तरीका होता है ये आपका, इससे फ़ायदा ये होता है कि जो मास्टर ब्रांच होती है हमेशा क्लीन होती है, ठीक है, और मतलब इसमें कोई भी बग नहीं होता, ये हमेशा रेडी टू शिप होती है। और जो भी आपके काम हो रहे होते हैं वो आपके किसी दूसरी ब्रांच में हो रहे होते हैं और उसी दूसरी ब्रांच से सबके सब लोग अपना अपना ब्रांच बना रहे होते हैं। तो काफ़ी क्लीन रहता है इससे सारा का सारा स्ट्रक्चर आपका, और काफ़ी ऑर्गेनाइजेशन यही फॉलो कर रही होती है इस टाइप का स्ट्रक्चर कुछ, ठीक है। तो आ, कैसे नई ब्रांच बनाते हैं वो देखते हैं। तो गिट ब्रांच और ब्रांच का नाम, ये कमांड होती है, इसको क्लियर करते हैं। तो गिट ब्रांच और लेट्स से एक ब्रांच बनाता हूँ मैं डेव, ठीक है, डेव डी ई एफ। तो गिट ब्रांच और उस डेव ब्रांच का नाम, तो वो ब्रांच बन चुकी है। अब ये ब्रांच बन चुकी है, अब इस ब्रांच पे मुझे मूव करना है। अभी सिर्फ मैंने एक नई ब्रांच बनाई है, लेकिन इस ब्रांच पे मूव करना पड़ेगा अब मुझे। तो ब्रांच पे मूव करने के लिए अगली कमांड होती है आपकी गिट चेकआउट, गिट चेकआउट और फिर ब्रांच का नाम। तो इससे आप किसी भी ब्रांच में चेकआउट कर सकते हो, गिट चेकआउट और डेव। तो डेव ब्रांच क्योंकि आपने मास्टर ब्रांच से बनाई थी, इस मास्टर ब्रांच पे थे आप पहले और आप, आपने डेव ब्रांच बनाई है इस मास्टर ब्रांच से, इसलिए दोनों के अंदर सेम कोड है फिलहाल के लिए। मास्टर ब्रांच में जो कोड था वही सेम कोड डेव ब्रांच के अंदर भी है। लेकिन सपोज करो मैं डेव ब्रांच में आता हूँ और कुछ चेंजेस कर देता हूँ, लेट्स से इसके अंदर नहीं, इसको ऐसे रहने देते हैं, हेलो वर्ल्ड के अंदर चेंजेस करते हैं कुछ, और लेट्स से इसमें लिखता हूँ मैं कुछ भी इन डेव ब्रांच कुछ भी, ठीक है। तो कोई बड़ा बड़ा प्रोजेक्ट होगा तो आप वहाँ पे एक नया फीचर बना रहे होगे, कुछ नई फाइल्स बना रहे होगे। मैंने यहाँ पे सिंपली ये कर दिया है कि डेव ब्रांच में आके ये चेंजेस कर दिया मैंने इस फाइल के अंदर। तो गिट स्टेटस, तो मॉडिफाइड सिर्फ हेलो वर्ल्ड डॉट पाई, क्योंकि मैंने सिर्फ हेलो वर्ल्ड डॉट पाई को चेंज किया है। तो गिट एक और होता है गिट कमिट माइनस ए एम। इससे क्या होता है, इसको इससे आपको ऐड नहीं करना पड़ता फाइल को, ठीक है। जो स्टेजिंग एरिया वाला पार्ट था वो आप स्किप कर सकते हो, एक तरीके से स्किप नहीं कर रहे आप। यहाँ पर ए लगाने का मतलब वही है स्टेजिंग एरिया, उसके बाद आप माइनस एम मतलब मैसेज भी लिखना चाहते हो कुछ, तो एक तरीके से एक कमांड के अंदर ही आपका गिट ऐड भी आता है और गिट कमिट भी आता है, ठीक है। तो git commit minus A M, minus M लिखोगे तो आपको पहले ऐड करना पड़ेगा, उसके बाद आप मर्ज कर कमिट कर सकते हो, वरना आप गिट कमिट ए एम लिख के भी डायरेक्ट स्टेजिंग और कमिट दोनों कर सकते हो।
तो मैं गिट ऐड नहीं कर रहा फाइल को, direct git commit minus A M, ठीक है, ए से यहाँ पे ऐड हो जाती है। आ, तो कुछ भी दे देते हैं, जैसे डेव ब्रांच चेंज वन, कुछ भी। और तो अब वो गिट कमिट हो चुका है। गिट स्टेटस में देखेंगे तो कुछ भी नहीं है। और अभी हम ब्रांच में हैं डेव, ठीक है, on branch dev. Let's check out master. अब वापस मास्टर में आते हैं। तो अभी हम डेव के अंदर हैं, डेव से वापस मास्टर में मूव करते हैं। तो उसके लिए same git checkout, git checkout master. और देखना जब मैं मास्टर में मूव करूंगा तो इस लाइन को देखना, ये लाइन जो है ना इन डेव ब्रांच, इसको क्या होता है, मैंने मूव किया और वो लाइन गायब। वो लाइन गायब क्यों हो गई? क्योंकि वो जो चेंजेस थे वो सारे सारे चेंजेस डेव ब्रांच के अंदर हैं। तो यहाँ पे आपको पावर, पावर समझ में आ रही है गिट की। वो सारे सारे चेंजेस जो भी आपने चेंजेस किए थे, जितने भी फाइल्स आपने नई बनाई थी या जो भी मॉडिफिकेशन आपने करंट फाइल्स में किए थे, वो सारी सारी मॉडिफिकेशन हट जाएंगे, वो सारी सारी फाइल्स वापस हट जाएंगी और जैसे आप किसी और ब्रांच में स्विच करोगे, ठीक है। तो ये पावरफुल होते हैं। आ, तो मैं मास्टर ब्रांच में आ गया, तो मेरे मास्टर ब्रांच में सिर्फ मास्टर ब्रांच के चेंजेस दिख रहे हैं। अगर मैं वापस गिट चेकआउट डेव करूँगा, वो लाइन वापस आ गई। जैसे डेव में आया वैसे वो लाइन वापस आ गई, और वापस अगर मैं मास्टर में जाता हूँ तो वो लाइन चली गई। तो ये आप देख सकते हो। अगर आप एक नई फाइल बनाते हो तो वो नई फाइल रहेगी वहाँ पे, वहाँ पे नहीं रहेगी। तो ये हो गया हमारा चेकआउट और ये हो गया हमारा ब्रांच। अब हम देख लेते हैं मर्ज कैसे करते हैं। तो हमने देख लिया चेकआउट कैसे करते हैं। अब हमने कोई काम कर लिया अपना इस ब्रांच के अंदर। सपोज करो मेरी डेव ब्रांच में जो काम मुझे करना था वो मैंने काम कर लिया। अब मुझे वो सेम चीज़ अपने मास्टर ब्रांच के अंदर वापस चाहिए, मर्ज करना है मुझे, तो उसे हम कहते हैं मर्ज करना। ये होता है चेकआउट, ये होता है मर्ज। तो मर्ज कैसे करते हैं? तो मर्ज के लिए कमांड होते हैं गिट मर्ज और ब्रांच का नाम, किस ब्रांच के साथ मर्ज करना चाहते हो, क्योंकि एक ब्रांच से आपको मैंने बताया मल्टीपल ब्रांचेस बन सकती हैं। इस ब्रांच से देखो ये भी बन रही है, इससे ये भी बन रही है। तो आपको कौन सी वाली ब्रांच को मर्ज करना है इस करंट ब्रांच के अंदर, उस ब्रांच का नाम बताओ। तो to merge a branch into current branch, ये ये कमांड होती है। तो लेट्स से सबसे पहले आपको अपनी करंट ब्रांच में आना है जिसके अंदर मर्ज करना है। तो मुझे मास्टर में आना पड़ेगा पहले, तो मैं स्विच टू ब्रांच मास्टर, तो मेरी करंट ब्रांच जो है वो मास्टर है। और इसके अंदर मुझे मर्ज करना है डेव वाले चेंजेस को, क्योंकि अभी यहाँ पे जो डेव वाले चेंजेस हैं वो मुझे दिख नहीं रहे। तो गिट मर्ज डेव, खत्म। गिट मर्ज डेव, ऐसा करते ही वो सारे सारे चेंजेस आपके मर्ज हो चुके हैं डेव के अंदर, डेव वाले चेंजेस आपके मास्टर में आ चुके हैं। और मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो देख रहे हो, तो मास्टर के अंदर भी वो सारे सारे चेंजेस आ चुके हैं। और अगर मैं गिट स्टेटस करूँगा मास्टर के अंदर तो अभी भी वर्किंग ट्री आपका क्लीन है एकदम, ठीक है, क्योंकि कुछ भी नई चीज़ें चेंज नहीं हुई हैं। अभी भी वो सारी सारी चीज़ें जो आपकी यहाँ पे पहले रखी हुई थी, न्यू फाइल्स जो चेंज हुई थी वो अभी भी चेंज नहीं हुए, कुछ भी स्टेजिंग एरिया में डालने की जरूरत नहीं है। आपने एक कमिट जो आपका डेव ब्रांच में था, जो चेंज आपके डेव ब्रांच में कमिटेड थे, उन चेंजेस को आप मास्टर ब्रांच में लेके आए हो बेसिकली, ठीक है। तो ये फ़ायदा था आपका।
तो इस तरीके से ये सारी सारी चीज़ें काम करती हैं। बेसिकली आप गिट चेकआउट करते हो तो सिर्फ यही कमांड्स होती हैं, बेसिक कमांड्स जो आप बार बार कर रहे होते हो। गिट चेकआउट कर रहे होते हो, गिट मर्ज कर रहे होते हो, गिट चेकआउट, गिट मर्ज, ठीक है, सिर्फ यही चीज़ें होती हैं, ज़्यादा कुछ आप करते करते नहीं हो इसके अंदर। तो गिट से रिलेटेड इतना ही था। अब बात कर लेते हैं GITHUB के बारे में, ठीक है। गिट और GITHUB बिल्कुल अलग अलग चीज़ें हैं। गिट आपका बेसिकली एक वर्जन कंट्रोल टूल है, लेकिन GITHUB एक तरीके से एक होस्टिंग सर्विस है, ठीक है, और वो वेब बेस्ड सर्विस है आपकी GITHUB, जो गिट क्या काम मतलब गिट की हेल्प ले रही होती है, ठीक है। तो गिट एक टूल है और GITHUB एक वेब बेस्ड होस्टिंग वेबसाइट है, ठीक है, ऐसा कह सकते हो आप, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। तो मूव करते हैं GitHub डॉट कॉम के अंदर और हम आएंगे GitHub डॉट कॉम के अंदर। तो यहाँ पर GitHub डॉट कॉम है और अगर आपका कोई प्रोजेक्ट नहीं बना हुआ है तो आपको यहाँ पे आके अपना एक, सबसे पहले तो अगर आपने लॉग इन ही नहीं कर रखा है, इसके अंदर नहीं हो, तो सबसे पहले आके यहाँ पे अपना एक अकाउंट बनाना है, ठीक है। और अकाउंट बनाने का तरीका बहुत ही आसान है, इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको अपना नेम और अपनी ईमेल आईडी डालनी होती है, पासवर्ड कुछ बना रखना होता है अपना, और आपका एक अकाउंट बन के तैयार हो जाता है, ठीक है। बहुत ही ईजी है। मेरा अकाउंट यहाँ पे बना हुआ है, यहाँ पे देख रहे हो ये आ रहा है लिखा हुआ, तो GitHub डॉट कॉम स्लैश ये अकाउंट है GitHub dot com slash Anuj Kumar Sharma. और, और यहाँ पे आप अपनी जितनी भी आपकी रेपोजिटरी होती है वो यहाँ पे रखते हो, और ये सारी सारी आपकी ओपन सोर्स जो आप प्रोजेक्ट करना चाहते हो अपने, वो यहाँ पे रखते हो, ठीक है। आपका एक तरीके से ये भी एक पोर्टफोलियो ही होता है, डेवलपर्स का पोर्टफोलियो होता है GITHUB। तो आ, इसका भी लिंक आप डालते हो अपने रेज्यूमे के अंदर, तो जिससे कि जब वो बंदा क्लिक करता है आपका एम्प्लॉयर उसके ऊपर, तो वो देख सकता है कि आपने GITHUB के अंदर क्या क्या कंट्रीब्यूशन किए हुए हैं। तो ये काफ़ी पुराना आ, पुरानी मेरी प्रोफाइल है GITHUB के ऊपर, ठीक है। काफ़ी दिनों से काम नहीं किया, कुछ देख रहे होगे, ओके, क्योंकि अब मैं GITHUB पे नहीं हूँ, ओके। यह मेरी रेपोजिटरी है जो कॉलेज के टाइम पे बनाई थी कुछ। यहाँ पे आपके अपनी आपकी जो रेपोज होते हैं वो आती हैं, यहाँ पे आप स्टार्स दे सकते हो दूसरी रेपोज को, फॉलोअर्स, फॉलोइंग। तो जब भी तो सबसे पहले ऐसा करते हैं, एक नई रेपो बनाते हैं इसके अंदर, ठीक है। ये आप एक्सप्लोर कर सकते हो पूरा का पूरा GITHUB आके एक बार एक नई रेपो बनाते हैं, न्यू रेपोजिटोरी। और जो हमारी जो करंट जो हमारा रेपो बना हुआ है लोकल, उस लोकल रेपो के अंदर जितने भी कोड हैं उस कोड को हम GITHUB के ऊपर लेके आते हैं, देखते हैं कैसे होता है ये काम। तो हमारी रेपो का नाम क्या था, यहाँ पे कुछ भी अलग भी नाम दे सकते हो, लेकिन एक अच्छा सा फ्रूटफुल सा नाम देना चाहिए। जैसे यहाँ पे how about ubiquitous garbanzo, कुछ भी दे सकते हो, अच्छा सा नाम, गिट लर्निंग रेपो, और uh, कुछ छोटा सा डिस्क्रिप्शन दे सकते हो जिससे पता चल जाए लोगों को कि क्या होता है। तो this repo is a part of ठीक है। उसके बाद आपके पास चॉइस होती है कि आपको ये रेपो जो है वो पब्लिक रखनी है या फिर प्राइवेट रखनी है। पब्लिक करते ही anyone can see this repository, you can choose, you can choose who can commit. और उसके बाद प्राइवेट करते ही you choose who can see and commit to this repository, ठीक है। तो आपकी मर्जी है आपको क्या रखना है, पब्लिक भी कर सकते हो, प्राइवेट भी कर सकते हो। पहले प्राइवेट नहीं कर सकते थे आप गिटहब के अंदर, लेकिन अब आई थिंक प्राइवेट सबके लिए फ्री कर दिया इन्होंने प्राइवेट करना। उसके बाद आप यहाँ पे ये अपनी रीडमी फाइल डाल सकते हो, गिट इग्नोर फाइल डाल सकते हो। तो गिट इग्नोर हम डाल देते हैं या फिर कुछ नहीं डालते हम, फिलहाल ऐसे ही रहने देते हैं। क्रिएट रेपोजिटरी खाली एकदम, तो यहाँ से एक नई रेपोजिटरी बन जाएगी, ठीक है, जो कि आपकी ऑनलाइन होस्टेड होगी गिटहब के ऊपर। तो अभी कुछ भी नहीं है इसके अंदर, सब कुछ खाली खाली पड़ा हुआ है। तो सारे सारे इन्होंने स्टेप्स दे रखे हैं हमें। तो इन्होंने बोला है कि गिट इनिट कर लो, गिट ऐड रीडमी कर लो, गिट कमिट कर लो। तो हमने गिट कमिट तक कर लिया। अब अगला कमांड है git add, git remote add origin, ठीक है। तो गिट रिमोट पे ऐड ओरिजिन करना है हमें। ओरिजिन यहाँ पे या फिर कुछ भी नाम दे सकते हो, यहाँ पे ओरिजिन ही देते हैं लोग यूजुअली। तो एक रिमोट हम ऐड कर लेते हैं अपना। तो इसके लिए यही कमांड होता है गिट रिमोट ऐड ओरिजिन और उस ओरिजिन का यूआरएल, इसको मैं कॉपी पेस्ट करता हूँ यहाँ पे। तो git remote add origin, add origin और ये जो रिमोट वाला जो लिंक है उसको लिखना है यहाँ पे और एंटर। इससे क्या होगा, इससे वो आपका रिमोट वाला आपका आ गया। तो गिट रिमोट अगर आपको चेक करना है कि कितने रिमोट हैं आपके, तो गिट रिमोट हाइफन वी, तो आपके ओरिजिन पे दो हैं। बेसिकली ये फैच करने के लिए और ये पुश करने के लिए दोनों के दोनों सेम लिंक हैं, इससे पता चलता है आपको। ओके, तो आपने ये कर लिया। इसके बाद आप पुश कर सकते हो, git push u origin master. तो इन सब कमांड्स को ठीक से देखेंगे, ठीक है, अभी डरना मत इन सारी कमांड्स को देख के, अभी फिलहाल बस मैं सेटअप कर रहा हूँ सब कुछ। तो git push u origin master और ये कमांड रन करते ही अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन ठीक है तो बड़ी जल्दी हो जाएगा। और यहाँ पे ये हो गया। कई बार आपसे ये गिटहब अपना प्रॉम्प्ट करेगा कि अपना गिटहब का जो आपका यूज़र नेम और पासवर्ड है वो डालो, तो आपको वो लिख देना है गिटहब का यूज़र नेम और पासवर्ड। कई बार आप, आपका लैपटॉप एस एस एच की जो है कनेक्टेड है आपकी गिटहब से, तो कुछ नहीं पूछेगा उस केस में। लेकिन अगर आप नहीं है, अगर आप H T T P S use कर रहे हो, जैसे हम ये H T T P S use कर रहे हैं, तो उस केस में उस केस में आपका कोई भी यूज़र नेम और पासवर्ड वो नहीं पूछेगा, ठीक है। जैसे H T T P S use कर रहे हैं तो हम यूज़र नेम और पासवर्ड पूछ सकता है वो। तो हमारा सारा का सारा कोड जो है वो पुश हो चुका है। ये सारी सारी फाइल्स जितनी भी थी हमारी जा चुकी हैं यहाँ पे। और अगर मैं इसे रिलोड करूँगा इस पेज को तो आप, आपको वो सारी सारी फाइल्स आपको यहाँ दिखेंगी, ठीक है। तो ये चार कमिट्स यहाँ दिख रहे हैं, वो दो फाइल्स जो मैंने बनाई थी वो दिख रही हैं। एक 19 मिनट्स वो कमिट था, एक 11 मिनट्स वो कमिट था, वो सब आपको यहाँ दिख रहा है। चारों कमिट्स को आप देख सकते हो कितने कमिट्स थे और क्या क्या हुआ था उन कमिट्स के अंदर, वो आप देख सकते हो यहाँ पे। तो सबसे पहले हमारा इनिशियल कमिट था, फिर फॉर लूप्स अंडरस्टूड, फिर updated for loops with new algos, फिर डेव ब्रांच चेंज वन, मतलब जितने भी आपके कमिट्स थे वो सारे सारे आपको यहाँ पे दिख सकते हैं।
ये उनका हैश है, जो वहाँ पे भी आपको हैश दिखा था वो सेम हैश यहाँ पर भी है। ये आपकी रेपो है और कितने कंट्रीब्यूटर्स हैं इसके अंदर, कितने कमिट्स हैं, वो सब आपको यहाँ पे दिखते हैं। कितनी ब्रांचेज हैं वो यहाँ दिखते हैं। अभी फिलहाल एक मास्टर ब्रांच दिख रही है इसके अंदर। तो ये आपको याद होगा हमने दो ब्रांचेस बनाई थी, एक डेव ब्रांच बनाई थी और एक मास्टर ब्रांच बनाई थी। अभी यहाँ पे सिर्फ हमें मास्टर ब्रांच दिख रही है। तो अगर आपको डेव ब्रांच को भी इसके अंदर लेके आना है तो कुछ नहीं करना, गिट चेकआउट डेव और गिट पुश। तो गिट पुश कमांड होती है जिससे आपकी जो करंट, जो लोकल रेपो है उससे आप किसी रिमोट रेपो के ऊपर अपना कोड पुश कर रहे होते हो, ठीक है। तो रिमोट रेपो और लोकल रेपो के बीच में दो ही इंटरेक्शन होते हैं, पुश और पुल, या फिर फैच और मर्ज होती है, ठीक है। तो अब ये पूरा का पूरा देखते हैं। तो गिट पुश सबसे पहले देख लेते हैं। तो गिट पुश करते हैं तो डेव ब्रांच के अंदर जितने भी चेंजेस होंगे वो सारे सारे वहाँ चले जाएंगे। तो ऐसा करते हैं, पहले डेव ब्रांच के अंदर कुछ चेंजेस कर लेते हैं उस पुश करने से पहले, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि आ, मास्टर ब्रांच और डेव ब्रांच में क्या क्या चेंजेस हैं। तो print let's say new change in dev branch. तो ये new change in dev branch हमारा सिर्फ डेव ब्रांच के अंदर है। इसको मैं मर्ज कर देता हूँ, सॉरी कमिट कर देता हूँ, git commit new change in dev, ठीक है। और गिट पुश कमांड होते हैं, गिट पुश। अब मैं इसको पुश करने वाला हूँ इस डेव ब्रांच को। गिट पुश ओरिजिन, किस में मर्ज करना है, किस में पुश करना है, तो ओरिजिन में पुश करना है। तो गिट पुश ओरिजिन, और किस ब्रांच को पुश करना है, तो डेव ब्रांच को। तो गिट पुश ओरिजिन डेव। तो हमारा ओरिजिन पे वो डेव पुश हो चुका है, इसको मैं क्लियर करता हूँ और वापस आते हैं यहाँ पे। तो देख लो यहाँ पे लिखा आ गया अपने आप ही बिना रिलोड किए, dev less than a minute ago. और अगर आप यहाँ देखोगे, इसको रिलोड ही कर लेते हैं, तो यहाँ पे अब दो ब्रांचेज आ रही हैं, एक मास्टर ब्रांच आ रही है और एक डेव ब्रांच आती है। मैं जब डेव ब्रांच पे क्लिक करूँगा तो डेव ब्रांच में आ गए हम, और हेलो वर्ल्ड डॉट पाई के अंदर हमने चेंज किया था ना कुछ, हाँ। तो new changes in dev branch, ये हमारा डेव ब्रांच के अंदर तो है, लेकिन जब मैं मास्टर में आता हूँ अपने, तो मास्टर ब्रांच के अंदर वो चेंज नहीं है, ठीक है। तो समझ में आ गया, आपका एक लोकल रेपो था और एक आपका आ, आपका रिमोट रेपो है, ठीक है। लोकल रेपो और एक रिमोट रेपो, और लोकल रेपो और रिमोट रेपो के अंदर जो इंटरेक्शन है वो क्या है, आपकी पुश और पुल। तो जरा वो इंटरेक्शन दोबारा से देख लेते हैं एक बार। तो ये आपका वर्कफ्लो है, git workflow between local repo and remote repo. हम ये देख सकते हैं पहले ही कि वर्किंग और स्टेजिंग एरिया के बीच में क्या होता है, तो गिट ऐड और गिट कमिटी होता है उनके बीच में तो। लेकिन लोकल रेपो और रिमोट रेपो के बीच में गिट पुश होता है या फिर गिट पुल होता है। एक गिट फैच भी होता है, गिट फैच और गिट मर्ज। तो गिट फैच और गिट मर्ज को एक साथ लिखते हैं तो गिट पुल बनता है, देख रहे हो, दो एरो बैक साइड या फिर एक लंबा एरो, तो दोनों सेम चीज़ें होती हैं। गिट पुल करो या फिर गिट फैच करके गिट मर्ज करो, एक ही बात होती है। कई बार लोगों को यही पता नहीं होता, ठीक है, बहुत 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 इरिटेटिंग चीज़ होती है कि गिट पुल और git fetch plus git merge एक ही चीज़ होती है, ठीक है।
तो ये आपको याद रखना है। तो गिट पुश कमांड से आप लोकल से रिमोट रेपो में चीज़ों को पुश करते हो, गिट पुल कमांड से पुल करते हो रिमोट से अपने लोकल रेपो के अंदर कुछ चेंजेस को। और अगर आपको देखने हैं वो चेंजेस क्या क्या हैं ठीक से और फिर मर्ज करना है तो उसके लिए गिट फैच और फिर गिट मर्ज, ये होता है। तो गिट पुल एक तरीके से पूरा हार्ड एंड फास्ट रूल है, मेरे को मतलब कुछ नहीं देखना, मेरे को सारा सारा पुल ले लेना है, सारी सारी ब्रांचेस आ जाएंगे आपकी, सारी सारी ब्रांचेस में जो भी चेंजेस थे वो सारे सारे आपके लोकल में आ जाएंगे। और गिट फैच से आप देख सकते हो एक एक करके। तो इनको ज़रा देखते हैं ठीक से। तो आ, मुझे पता है कि मेरी आ, जो रिमोट पर जो ब्रांच है उसके अंदर कुछ चेंजेस मैंने कर दिए हैं। तो मैं अपनी कोड में आता हूँ, जैसे यहाँ पे आया मैं, और यहाँ पे मुझे ये बोला है कंपेयर एंड पुल रिक्वेस्ट, तो ज़रा इसको देख लेता हूँ, उसके बाद मैं बात करूँगा पुल की ठीक से कि पुल कैसे काम कर रहा है। तो यहाँ लिखा रहा है कंपेयर एंड पुल रिक्वेस्ट, तो ये एक इंपॉर्टेंट टूल होता है। तो जब भी आप किसी ब्रांच का कमिट ले लेते हो और उस और उसके अंदर कुछ अपना कमिट करते हो, कुछ नई ब्रांच बना के उसके अंदर कुछ कमिट करते हो और उसे पुश कर देते हो, तो उसको आपको अगर आपको अपने मास्टर के अंदर मर्ज करना है तो उसके लिए आपको एक पुल रिक्वेस्ट बनानी होती है। समझ में आया क्या हुआ? आप इस ब्रांच के अंदर आ गए, मास्टर ब्रांच से आपने डेव ब्रांच में आ गए और डेव ब्रांच के अंदर आपने कुछ काम किया। अब इस डेव ब्रांच को आपको अपने रिमोट होस्टेड मास्टर ब्रांच के अंदर पुल करना है, तो उसके लिए आपको एक पुल रिक्वेस्ट बनानी पड़ती है। लोकली तो आप नॉर्मल मर्ज कर देते हो, कोई पुल रिक्वेस्ट नहीं बनाते, लेकिन जब आप होस्टेड हो सर्वर के ऊपर तो वहाँ पे मल्टीपल लोग काम कर रहे होते हैं, ठीक है। और आपको अगर एक सेंट्रल सर्वर के अंदर मर्ज करना है तो मर्ज एक्सेस सबके पास नहीं होती, कुछ ही लोगों के पास होती है। और तो वहाँ पे वो मर्ज करने के लिए बोलता है पुल रिक्वेस्ट बनाने के लिए। तो आप एक रिक्वेस्ट कर रहे होते हो मर्ज करने वाले बंदों को कि मेरी ब्रांच को मर्ज कर लो मेन ब्रांच के अंदर, ठीक है। तो हो सकता है कि आप किसी ओपन सोर्स प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो, किसी और बंदे के प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो और आपने उसके अंदर कुछ एक फीचर बना दिया, कुछ भी आपने उसके बग को फिक्स कर दिया, तो आप उसको बोलोगे कि इस चीज़ को मर्ज कर लो अपने अंदर, तो आपकी ब्रांच को रिव्यू करेगा, उसके बाद उसे मर्ज कर लेगा। रिव्यू करने का मतलब आपने जो भी कोड लिखा है क्या वो सही लिखा है, उसके बाद वो उसे अपने अंदर मर्ज कर लेगा। तो उसके लिए आपको एक पुल रिक्वेस्ट बनानी होती है और उस पुल रिक्वेस्ट के अंदर आपको मैसेजेस देने होते हैं प्रॉपर कि आपको क्या, मैंने क्या चेंजेस किए हैं इसके अंदर, क्या गलत था, क्या सही किया मैंने, जो भी है। तो कंपेयर एंड पुल रिक्वेस्ट, तो इस बटन पर क्लिक करूंगा मैं। तो मेरी जो डेव ब्रांच थी जो रिमोट होस्टेड है, उस ब्रांच से मैं अपनी <clears throat> मास्टर ब्रांच के ऊपर एक पुल रिक्वेस्ट बना रहा हूँ। तो इसने अपने आप ही वो कमिट उठा लिया है और आप चाहो तो यहाँ पे कुछ कमेंट्स डाल सकते हो। मैं जल्दी से क्रिएट पुल रिक्वेस्ट करता हूँ। तो जब आपने एक पुल रिक्वेस्ट बनाई उसके बाद आप अगर आप मर्ज कर सकते हो, आपके पास अगर मर्ज राइट्स हैं तो आप आपके पास एक बटन आएगा मर्ज पुल रिक्वेस्ट। तो हर बार ये ग्रीन नहीं होता ऐसे, कई बार मर्ज कन्फ्लिक्ट आ जाते हैं, तब आपका ये आपको बैठ के पहले मर्ज कन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करने होते हैं, उसके बाद ही आप मर्ज कर सकते हो। तो किसी की भी ड्यूटी हो सकती है ये, जिस बंदे की ब्रांच है ये मेन ब्रांच, वो आपके मर्ज मतलब मर्ज कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करे, या फिर अच्छी बात तो यही होती है कि आप पहले ही मर्ज कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करके उसको एक ब्रांच बना के दो, ठीक है, एक पुल रिक्वेस्ट तभी दो उसे जब आपके मर्ज कॉन्फ्लिक्ट सारे रिजॉल्व हो।
तो वो कैसे आते हैं मर्ज कॉन्फ्लिक्ट, क्या होते हैं मर्ज कॉन्फ्लिक्ट, वो भी देखते हैं। तो सबसे पहले तो क्योंकि मैं, मेरे पास मेरी ये रेपो है तो मेरे पास राइट्स हैं मर्ज करने के, तो मेरे पास एक ग्रीन बटन दिख रहा है। अगर आपके पास नहीं है तो आपको एक ग्रीन बटन नहीं दिखेगा। तो जिसकी भी वो आ, होगी रेपो उसके पास अपने आप एक मेल चली जाती है, मेल आईडी जो भी आपने दी थी GitHub को। तो मैं मर्ज कर देता हूँ इस पुल रिक्वेस्ट को, कंफर्म मर्ज। तो मैं मर्ज मैसेज डाल सकता हूँ, क्या मर्ज मैसेज था मेरा, तो merge pull request number one from dev, या फिर इस जगह पे कुछ और भी आप अपना मैसेज डाल सकते हो। कंफर्म मर्ज, ऐसा करते ही आपका जो डेव में जो भी डेव ब्रांच के अंदर जो भी चेंजेस थे वो आपकी मास्टर ब्रांच में आ चुके हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी इस मास्टर ब्रांच में आ जाएंगे। मतलब अगर मैं गिट चेकआउट मास्टर करता हूँ तो लोकल वाली में वो चेंजेस नहीं आए, लोकल मास्टर के अंदर अभी भी चेंजेस नहीं आए, लेकिन जो होस्टेड है रिमोट मास्टर है उसके अंदर वो चेंजेस आ चुके हैं। तो अगर आप यहाँ पे लेट्स से मैं अपनी गिट रेपो के अंदर जाता हूँ वापस और मास्टर ब्रांच के अंदर ही उस हेलो वर्ल्ड डॉट पाई के अंदर जाऊँगा तो वो new changes in dev branch भी आ चुके हैं इस मास्टर के अंदर, क्योंकि आपने वो रिमोट सर्वर पर मर्ज किया है। तो रिमोट सर्वर के ऊपर अलग कहानी होती है, लोकल के ऊपर अलग कहानी होती है, ये दोनों मिक्स मिक्स एंड मैच नहीं होते हैं, ठीक है। तो आपने वो मर्ज जो किया था वो रिमोट रिमोट वाले पे कर लिया है, लोकल वाले पे अभी भी आपने वो मर्ज नहीं किया है, रिमोट वाले पे आपने वो मर्ज कर लिया। वो पुल रिक्वेस्ट बनती है वहाँ पे और तब जाके मर्ज होता है, और यहाँ पे डायरेक्ट आप मर्ज कर सकते हो मर्ज कमांड लिख के। तो आपको दिख रहा होगा कि आपके जो चेंजेस हैं मास्टर के अंदर, गिट मास्टर रिमोट के अंदर कुछ चेंजेस हैं और वो चेंजेस आपके लोकल रेपो के अंदर नहीं है। लेकिन अगर आपको वो लोकल रेपो के अंदर वो चेंजेस चाहिए, रिमोट वाली ब्रांच के चेंजेस आपको लोकल ब्रांच के ब्रांच में चाहिए, तो उसके लिए क्या कमांड होती है, उसके लिए कमांड होती है गिट पुल, ठीक है। तो देखते हैं गिट पुल किस तरीके से काम करती है। तो यहाँ पे देख रहे हो मैं अपनी लोकल मास्टर ब्रांच के अंदर हूँ और उसके अंदर वो चेंज नहीं है जो मेरी रिमोट मास्टर ब्रांच के अंदर है। तो उसके लिए गिट पुल करना पड़ेगा। गिट पुश से आपके लोकल वाले चेंजेस आपके मास्टर रिमोट में जाते हैं और गिट पुल से आपके रिमोट वाले चेंजेस लोकल में आते हैं। तो गिट पुल, तो गिट पुल भी लिखोगे तो भी आपका काम चल जाएगा। और गिट पुल लिखते ही आपके ओरिजिन मास्टर से आपके चेंजेस आपके आ, आ, लोकल मास्टर में आ जाएंगे। तो अब मैं इस यहाँ पे हिट करूँगा तो चेंजेस आ गए वो सारे सारे, देख रहे हो। तो इसने डाउनलोड किया वो सारे सारे चेंजेस। आपके इंटरनेट, आपका इंटरनेट होना ज़रूरी है इस चीज़ के लिए। गिट पुश और पुल के लिए आपका इंटरनेट का होना ज़रूरी है। अगर आप लोकली कुछ चेंजेस कर रहे हो तो इंटरनेट का होना ज़रूरी नहीं है। तो आपके वो सारे सारे चेंजेस जो आपके मास्टर में थे वहाँ पे, वो चेंजेस यहाँ पे आ चुके हैं। तो यही होता है आपका GitHub, और इतना ही काम होता है GitHub के अंदर, ज़्यादा कुछ होता नहीं है। आपको मैंने मर्ज रिक्वेस्ट कैसे बनाते हैं वो भी बता दिया। और एक और चीज़, इसके अंदर आप एक रीडमी फाइल डाल सकते हो। रीडमी फाइल डालना बहुत सही होता है।
तो जैसे ये रीडमी फाइल इन्होंने मेरे लिए अपने आप ही जनरेट कर दिया, तो ये एक एम डी का मतलब मार्क डाउन होता है शायद, तो इसकी अपनी लैंग्वेज होती है कुछ S T T H T M L जैसी टाइप की कुछ लैंग्वेज होती है इसकी। इसके अंदर आप अपनी जो भी आपका प्रोजेक्ट है उसके बारे में बता सकते हो कि ये प्रोजेक्ट करता क्या है, इसको आप अगर आपको ओपन सोर्स बनाना है तो आप कैसे यूज़ कर सकते हो इस प्रोजेक्ट को। अगर आपने इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड कुछ वीडियो डेमो बना रखा तो वो डेमो यहाँ पे डाल सकते हो, कुछ स्क्रीनशॉट्स यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। तो एच टी एम एल जैसा ही होता है इसका सिंटैक्स कुछ कुछ। तो जैसे ये आप यहाँ प्रीव्यू कर सकते हो, तो यहाँ पे कमिट करते हैं, क्रिएट रीडमी डॉट एम डी, ठीक है, कमिट कर देते हैं इसको। तो अब हमें यहाँ पे देख रहे हो ये रीडमी डॉट एम डी दिख रहा है, तो कोई भी बंदा अगर इस रेपो पे आएगा तो उसको ये देख के पता चलेगा कि इसके अंदर होता क्या है। और यहाँ पे वो readme dot M D file आ चुकी है, तो मैं ज़रा इसको भी पुल कर लेता हूँ। तो गिट पुल, तो यहाँ पे मेरी readme dot M D file आ जाएगी गिट पुल करते ही, ये आ गई रीडमी, ठीक है। पहले नहीं थी ये, अब आ गई है, ये पूरी की पूरी फाइल आ गई है सर्वर से। ओके, एक और चीज़ होती है गिट इग्नोर फाइल होती है। गिट इग्नोर फाइल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फाइल होती है, जिसके अंदर आप चाहते हो कि ये ये फाइल मेरी गिटहब पे ना जाए, ठीक है, ये ये फाइल मेरी स्टेज ही ना हो, ये ये फाइल मेरी गिट के अंदर आई ना, गिट इग्नोर हो जाए, गिट इसे इन फाइल्स को इग्नोर करे, तो वो आपकी एक गिट इग्नोर फाइल होती है जिसके अंदर आप ये सब चीज़ें लिखते हो। तो गिट इग्नोर फाइल बनाने का तरीका क्या है, dot dot git ignore, dot git ignore save use dot. तो आपने एक डॉट गिट इग्नोर फाइल बना ली है और इस फाइल के अंदर आप डालते हो बेसिकली उन फाइल्स का नाम जो आप चाहते हो कि आगे ना जाए। तो सपोज करो मैं एक नई फाइल बनाता हूँ, इसके अंदर कुछ भी लिखता हूँ मैं, लेट्स से सीक्रेट कोड, ठीक है, और कुछ भी है, ये मेरा सीक्रेट कोड है जो कि मेरे लोकल में ही रहे, सर्वर पर ना जाए। तो config dot T X T कुछ भी, तो मैं इस फाइल को गिट इग्नोर में डाल दूंगा और इसको लिख दूंगा मैं, इस फाइल का नाम लिखूंगा गिट इग्नोर के अंदर। तो इस फाइल का नाम है config dot T X T, बस इस फाइल का नाम लिख देना है और सेव कर देना है गिट इग्नोर फाइल को। और इस गिट इग्नोर फाइल को भी ज़रा हम अपने मास्टर में डाल लेते हैं। तो गिट पहले स्टेटस चेक करते हैं, तो गिट इग्नोर फाइल ऐड हुई है, तो गिट ऐड डॉट, पहले गिट इसको क्लियर करते हैं। तो एक कमांड होता है गिट ऐड डॉट, जिससे जितनी भी आपने फाइल्स को चेंजेस किया है वो सारी सारी फाइल्स आपकी आ जाती हैं गिट ऐड डॉट के अंदर, ठीक है। तो वो जितनी भी फाइल्स थी आपकी जिनमें आपने चेंजेस किया, आपको एक एक करके ऐड नहीं करना उन फाइल का नाम डाल के, गिट ऐड डॉट से सारी सारी फाइल्स जिनमें भी चेंजेस हुए हैं कुछ भी, या फिर नई फाइल ऐड हुई है, मॉडिफिकेशन हुआ है, वो सारे सारे आपके स्टेजिंग एरिया में आ जाते हैं एक साथ। तो गिट ऐड डॉट होता है, git commit minus m added git ignore, ठीक है। तो गिट इग्नोर आपका आ चुका है, इसको मैं पुश कर देता हूँ। तो गिट पुश करते ही आपका ये पुश हो जाएगा, ठीक है। गिट पुश कमांड होती है, पहले आपने लिखा था माइनस यू करके ओरिजिन मास्टर, लेकिन अब आप गिट पुश गिट पुल लिख सकते हो डायरेक्टली मास्टर ब्रांच के अंदर सिर्फ। अगर आप डेव ब्रांच में लिखना चाहते हो गिट पुश गिट पुल, तो आपको वहाँ पे पहले सेट अप स्ट्रीम करना पड़ेगा, वो थोड़ा एडवांस हो जाता है, उसकी बात नहीं करते हम, मतलब खुद से ट्राई कर सकते हो वो सब, इतना भी एडवांस नहीं है। तो काफ़ी कूल चीज़ है यार ये सब। आ, तो अगर मैं इसको रिफ्रेश करूँगा तो गिट इग्नोर फाइल आ जाएगी यहाँ पे, देख रहे हो। और साथ ही साथ एक और चीज़ आपने नोटिस की, जो config डॉट टी एक्स टी थी वो ना मुझे गिट स्टेटस के अंदर दिखाई दी इन्होंने, और ना ही वो यहाँ पे पुश हुई, क्योंकि वो मेरी गिट इग्नोर फाइल के अंदर है config डॉट टी एक्स टी। तो गिट उसे इग्नोर कर देता है उस फाइल को। तो गिट इग्नोर के अंदर आपको बेसिकली वो फाइल्स डालनी चाहिए जो आपको लगता है बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइल है, या फिर इनके अंदर बहुत ही सीक्रेट मैसेज है, कुछ आपकी बेसिकली एपीआई कीज होती हैं, कुछ हैशेज हैश होते हैं, कुछ काफ़ी सेंसिटिव डेटा जो होता है आपका प्रोजेक्ट से रिलेटेड, वो आप यहाँ रखते हो जो आपको ओपन सोर्स नहीं करना है बेसिकली, ठीक है। एपीआई कीज ही रखते हैं लोग मेजरली इसके अंदर। तो गिट इग्नोर के अंदर आप वो सब डालते हो। नोड जेएस में काम कर रहे होते हो तो नोड मॉड्यूल्स का जो पूरा का पूरा पैकेज होता है वो आप यहाँ डालते हो, क्योंकि वो नोड मॉड्यूल्स का पैकेज बहुत बड़ा होता है। तो आप वो नहीं चाहते कि आप वो पूरा का पूरा पैकेज आप उसे उस पूरे पैकेज को आप गिटहब पर पुश कर रहे हो, तो आप वहाँ पर नोड मॉड्यूल्स डाल रहे होते हो। तो मल्टीपल फाइल्स आप यहाँ पर डाल सकते हो जो आप चाहते हो कि ये गिट इकोसिस्टम से दूर रहें, गिट इग्नोर हो जाए, ठीक है। तो हमने गिट इग्नोर भी देख लिया, तो मोटा मोटी हमने सब कुछ ही देख लिया गिट के अंदर। आप आप आई होप सब कुछ कर सकते हो यहाँ पर गिटहब के अंदर आके, ठीक है। आ, दूसरे प्रोजेक्ट्स को ले सकते हो। तो दूसरे प्रोजेक्ट्स को क्या करना है आपको, सबसे पहले प्रोजेक्ट ढूंढने हैं। तो लेट्स से मेरे प्रोजेक्ट में आते हैं किसी, जैसे ये शफलर बनाया है, तो काफ़ी सही ऐप था ये, हमारे मेरे कॉलेज का प्रोजेक्ट था ये। तो कॉलेज में ये प्रोजेक्ट बनाया था। तो आपको क्या करना है, किसी भी बंदे की रैपो में आना है, और क्योंकि उसने ओपन सोर्स कर रखा है तो अब आप उसके अंदर चेंजेस कुछ कर सकते हो। कुछ नहीं करना, फोक कर लेना है। तो फोक कर लिया हमने, जैसे यहाँ पे मैंने apni kaksha में फोक कर लिया। फोर्किंग से होता क्या है, फोर्किंग से बेसिकली आपका आ, जो प्रोजेक्ट होता है किसी दूसरे बंदे का, सेम टू सेम प्रोजेक्ट की कॉपी आपके पास बन के तैयार हो जाती है, ठीक है। तो अब अब जो भी आप चेंजेस कर रहे हो वो आप अपनी रैपो के अंदर कर रहे हो, उस रैपो के अंदर नहीं कर रहे हो, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो रिमोट रैपो भी आपकी खुद की है वो, ठीक है, रिमोट रैपो भी खुद की है, तो जितने भी आप चेंजेस कर रहे हो वो अपनी रिमोट रैपो में ही कर रहे हो। फिर जब आपको लगता है कि हाँ भाई अब ये रैपो जो है वो तैयार है उस बंदे के लिए, उस बंदे को मर्ज कर लेना चाहिए, तो आप वहाँ पे एक पुल रिक्वेस्ट बनाते हो जो कि उस मेन बंदे, जिस बंदे की रैपो होती है उसके पास जाती है वो। जैसे यहाँ पे देख रहे हो apni kaksha slash shuffler forked from Anuj Kumar Sharma shuffler, तो ये फोक्ड हो चुकी है रैपो। अब अब आप इसको अपना क्लोन कर सकते हो अपने कंप्यूटर के अंदर, चाहो तो आप फोक करके क्लोन कर सकते हो या फिर आप चाहो तो डायरेक्ट भी क्लोन कर सकते हो, ठीक है। तो आप यहाँ से डायरेक्ट अपना क्लोन कर सकते हो इस प्रोजेक्ट को किसी भी तरीके से, एच टी पी एस से या फिर एस एस एच से। अगर आपको एस एस एच से क्लोन करना है तो अपना कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा ये प्रोजेक्ट, ठीक है। सेटिंग्स में जाके और अपने लैपटॉप की एस एस एच की डालनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी मल्टीपल एस एस एच कीज़ आ सकती हैं, ठीक है, और आप, आपका लैपटॉप बेसिकली इस GitHub से कनेक्ट हो जाएगा। तो उसके बाद आप एस एस एच का यूज़ कर सकते हो, तो आपको बार बार वो GitHub के अंदर ऑथेंटिकेशन सेट नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। अपना यूज़र नेम और पासवर्ड बार बार नहीं डालना पड़ेगा जब भी आप गिट पुश पुल कर रहे हो, तो काफ़ी सही रहता है ये, ठीक है। तो बस कुछ नहीं करना, दूसरों की रेपोज में जाना है, और अगर आपको लगता है कि इसके अंदर मैं कुछ चेंज कर सकता हूँ, कुछ भी चेंज हो सकते हैं यार, जैसे ये रीडमी फाइल है, अगर आपको लग रहा है इस रीडमी फाइल के अंदर कुछ चेंज कर सकते हैं, इसको अच्छा बना सकते हैं, तो उसकी रीडमी फाइल के अंदर ही जाके चेंज कर दो। एटलीस्ट आप GitHub तो सीख रहे होगे उसकी हेल्प से। अगर आपको लगता है कि आप अपने कोड के अंदर कुछ चेंज कर सकते हो, या फिर किसी बंदे ने कुछ बग्स बना रखे हैं, कुछ इश्यूज डाल रखे हैं और आप उन इश्यूज़ को सॉल्व कर सकते हो, तो वो करो, ठीक है। तो बस आपको प्रोजेक्ट ढूंढना है अपनी लाइन के, जो आप जिस, जिसमें आप काम कर सकते हो। पाइथन में कर सकते हो पाइथन में करो, सी प्लस प्लस में कर सकते हो सी प्लस प्लस के अंदर करो, ठीक है। और उनके अंदर चेंजेस कर करके दो, जैसे कि ये डेटा स्ट्रक्चर वाली देख रहे हो, इसके अंदर बेसिक डेटा स्ट्रक्चर सारे सारे डाले हुए हैं मैंने बहुत पहले, दो साल पहले। तो इस टाइप के प्रोजेक्ट्स आप खुद बना सकते हो या फिर दूसरे के प्रोजेक्ट्स में कंट्रीब्यूट कर सकते हो। कूल, तो GitHub आपको आ गया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए चलते हैं, see have a good day, bye.